हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने परिवार में। My dear friends, हम लोग आज जो क्लास करने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आपको भी पता है कि एग्ज़ाम में जो है वो इम्पॉर्टेंट लाइन से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। और अगर बात की जाए Hamlet और मैकबेथ की तो शायद आपको क्वेश्चंस यहाँ से ज़्यादा मिलते हैं, तो इसीलिए इनको डिटेल में अच्छे से कवर करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने आप लोगों से इस बारे में चर्चा भी की थी कि क्या मैं उसको ऑनलाइन करवाऊँ या ऑफलाइन भी वीडियोस में डाल दूँ। तो आप लोगों ने मुझे ऐसा कहा था कि आप ऑफलाइन भी डाल दीजिए। उसके पीछे मैंने थोड़ी सी अपनी प्रॉब्लम बताई थी। प्रॉब्लम ये थी कि अभी ये जो टेक्स्ट है मुझे ये सारी चीज़ें वहाँ पे टाइप करनी पड़ जाती है और मेरे पास आप जानते ही हो टाइम थोड़ा सा कम है बेबी की वजह से। तो आप लोगों ने कहा था कि नहीं मैम आप ऑफलाइन डाल दीजिए, हम लोग देख लेंगे। तो ये जो वीडियोस हैं आपके ऑफलाइन जाएंगे इंपॉर्टेंट वाले, और बाकी कल जो है, कल की क्लास में मैं आपका विलियम वर्ड्सवर्थ जो है वो कोशिश करूँगी कि ख़त्म हो जाए। ठीक, तो चलिए इसको स्टार्ट कर लेते हैं। आज हम कर रहे हैं Hamlet का। तो पहला जो आपको कोट दिख रहा है, ये पहला जो कोट है आपका ये Hamlet का ही है। और Hamlet का इस आ, में से आपको मतलब यहीं पर आपको तीन जो इम्पोर्टेंट कोट हैं वो देखने के लिए मिलेंगे। तो देख लेते हैं कौन-कौन सा है। मैं पेन ले लेती हूँ, फिर हम बात करते हैं। तो देखिए, ओ एक सेकेंड, इसको मुझे थोड़ा पतला करना पड़ेगा। हम्म, ठीक है, चलिए। तो देखिए जो पहली इंपॉर्टेंट लाइन है वो है Hamlet की, O that this too solid flesh would melt thou and resolve itself into a dew, or that the everlasting had not fixed his cannon against self daughter slaughter, O God, O God. ठीक, ये आपकी जिसे बोलते हैं कि पहली इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है। उसके बाद जो है ये वाली लाइन भी बहुत पूछी जाती है। इसको अगर आप फर्स्ट बोलोगे तो यहाँ से आपका सेकंड हो जाएगा, how weary state stale flat and unprofitable seem to me all the uses of this world. Fie on o fie this an unweeded garden that's grow to seed. ठीक, ये आपका जो है ये सेकंड वाला बनता है और यहीं पर आपको जो है वो आपको थर्ड लाइन भी देखने के लिए मिलेगी। तो यहाँ पर क्या है, हम पूरे ही इस पैराग्राफ का जो अर्थ है यानी जो मीनिंग है उसको देख लेंगे, क्योंकि इसमें तीन तो इम्पॉर्टेंट लाइन आपकी बन ही रही हैं, तो उनको आप चाहो तो अलग से नोट कर लो जब मैं बताती जाऊँ तो, या तो फिर एज इट इज़ पूरा पैराग्राफ आप आराम से नोट कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि O that this too solid flesh would melt thou and resolve itself into dew, यानी कि ओ मैं किस प्रकार ये इच्छा करता हूँ, किस प्रकार मेरी ये मर्ज़ी है, मेरी ये इच्छा है कि मेरा ये जो ठोस शरीर है ये पिघल कर ओस की बूंदों में परिवर्तित हो जाए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मेल्ट का मतलब आपको पता ही है क्या होता है, पिघलना, और सॉलिड फ्लैश का मतलब क्या है, मेरा जो ठोस शरीर है, क्या है, मेरा ये जो ठोस शरीर है इसको सॉलिड फ्लैश कहा गया है। अब देखिए resolve itself into dew, dew का मतलब क्या है, ओस की बूंदे। क्या मतलब है, ओस की बूंदे। ठीक, तो अब देखिए आपका इन दो लाइंस का क्या मतलब निकला, इसका मतलब यही निकला कि ओ मैं ये किस प्रकार इच्छा करता हूँ, यानी दैट दिस टू, मैं ये किस प्रकार सोचता हूँ, मैं ये किस प्रकार इच्छा करता हूँ कि मेरा ये जो सॉलिड फ्लैश है, मेरा ये जो ठोस शरीर है, ये मेल्ट हो जाए, किस में, resolve itself into a dew, ओस की बूंदों में परिवर्तित हो जाए, ऐसा मैं कैसे सोच सकता हूँ, ये Hamlet जो है वो बोल रहे हैं। उसके बाद देखिए, और that everlasting had not fixed his canon against his slaughter, O God O God. अब यहाँ पर देखिए क्या है, वो कह रहे हैं कि मैं किस प्रकार ये सोचता हूँ कि भगवान ने आत्महत्या करने के लिए किसी भी तरह के दंड का कोई प्रावधान नहीं किया होगा। यानी कि यहाँ पर वो यही सोच रहे हैं कि मैं अपने शरीर को मतलब किस तरह से ख़त्म कर लूँ, ठीक है। तो उसके लिए वो यही कह रहे हैं कि अगर मेरे मन में ये विचार भी आ रहा है कि मैं अपने शरीर को नष्ट कर लूँ, तो फिर तुरंत ही उनके मन में ये भी विचार आ रहा है कि आत्महत्या जैसा जो अपराध है अगर उसको किया जाए तो किस तरीके से ईश्वर माफ़ कर सकता है या ईश्वर उसके लिए कोई सज़ा नहीं देगा, ऐसा मैं सोच भी कैसे सकता हूँ। ठीक, तो इस वाली लास्ट लाइन में यही लिखा गया है, एवर लास्टिंग, ठीक है, ओ गॉड ओ गॉड। ठीक, यहाँ पर देखिए सेल्फ स्लॉटर का मतलब क्या हुआ, सेल्फ स्लॉटर का मतलब हुआ आत्महत्या। ठीक, आत्महत्या यानी कि ये कोई ever lasting had not fixed, यानी जिसे बोलते हैं कैनन का मतलब क्या होता है, इसे एक तरह से आप कह सकते हो कोई रूल या कोई प्रावधान। ठीक, तो यही कहा गया है कि ये मैं कैसे सोच रहा हूँ, Hamlet कह रहे हैं ये मैं कैसे सोच रहा हूँ कि इस ईश्वर का कोई प्रावधान नहीं होगा किसके अगेंस्ट में, सेल्फ स्लॉटर यानी आत्महत्या के लिए अगर मैं सोच रहा हूँ तो उसके लिए कोई जिसे बोलते हैं उसने दंड का प्रावधान नहीं किया होगा, ये मैं कैसे सोच भी सकता हूँ। ठीक, क्लियर है।
आगे बढ़ते हैं। मैं तो अपनी तरफ से कोशिश कर रही हूँ कि चीज़ें आप लोगों को बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाए, इसीलिए मैं वर्ड मीनिंग्स का जो आ, मतलब जिसे बोलते हैं अर्थ है वो भी बता दे रही हूँ। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है, कहीं पे कोई लाइन नहीं समझ में आई है, तो आप मुझे कमेंट कर लीजिएगा, मैं आपको जो है रिप्लाई कर दूँगी। थोड़ा सा आपको मेरे वॉइस में प्रॉब्लम हो सकती है, एक्चुअली जिसे बोलते नहीं टंग में मेरे काफ़ी इससे बोलते हैं छाले पड़ गए हैं, तो इस वजह से बोलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन आ, कोई नहीं, बस ये है कि आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। आगे देखिए, How weary, stale, flat and unprofitable seem to me all the uses of this world. Fie on't oh fie, 'tis an unweeded garden that grows to seeds things rank and gross in nature possess it merely. ठीक, अब देखिए इसका मतलब देखते हैं, इसमें क्या कह रहे हैं Hamlet. Hamlet कह रहे हैं कि हे भगवान, मेरे ऊपर आप क्या करिए, दया कीजिए, मुझ पर कृपा कीजिए कि मेरा ये जो जीवन है, मेरे जीवन की ये जो जितनी भी क्रियाएं हैं, ये सब कित मतलब कितनी निरर्थक, मतलब अनुपयोगी, सुस्त और काहिल सी प्रतीत हो रही हैं मुझे। मुझे इन सारी क्रियाओं पे जो भी मैं काम कर रहा हूँ आजकल, मेरी जो दिनचर्या चल रही है, उन सब पर मुझे क्या है, लानत हो। ठीक, आगे देखिए, अनवीडेड गार्डन का मतलब क्या है, जिसे बोलते हैं अनप्रॉफिटेबल या फिर जिसे आप बोल सकते हो कि बेकार सा। तो यहाँ पर वो यही कह रहे हैं कि ये जो संसार है ये तो एक ऐसा बगीचा, एक गार्डन है, एक ऐसा गार्डन है जहाँ पर सिर्फ काही उगती है। मतलब जहाँ पे ऐसा गार्डन जहाँ पे कोई आता जाता ना हो, बिल्कुल जिसे बोलते हैं बेकार, वहाँ पे सिर्फ काई, आप समझ रहे हैं ना, काही उगती हो। तो वही कहा जा रहा है कि ये जो संसार है, ये जो वर्ल्ड है, ये कैसा है, ये बिल्कुल अनवीडेड है। मतलब ये एक ऐसा बगीचा है जहाँ पर केवल काही ही उगती है और यहाँ केवल भद्दी और क्रूर वस्तुओं की ही क्या है, अधिकता है। ठीक है, देखिए, possess it merely that grows to seed things rank and gross in nature possess it merely. ठीक, अब ये, ये यही कहेंगे कि मुझे क्या है, मुझे मतलब जैसे बोलते हैं कि ये जो पूरा संसार है वो बिल्कुल देखने में ऐसा ही लग रहा है कि निरर्थक है, कुछ भी नहीं है, जहाँ देखो वहाँ पर ही सब कुछ मुझे कैसा दिख रहा है, बेकार सा अनवीडेड गार्डन जैसा दिख रहा है। तो इन लाइंस का मतलब आपको समझ में आ गया है। इसमें बस यही कह रहे हैं कि जिसे बोलते हैं कि ये जितनी भी मेरी क्रियाएं हैं, वो यही कह रहे हैं कि हे ईश्वर, तुम मुझ पर दया करो, मुझ पर कृपा करो कि मेरे जीवन की जितनी भी ये क्रियाएं हैं, जो भी मैं कर रहा हूँ, मेरे जीवन में जो भी हो रहा है, वो कितनी वियरी, कितनी स्टेल, कितनी फ्लैट और कितनी अनप्रॉफिटेबल, यानी कितनी अनुपयोगी, काहिल और सुस्त, निरर्थक, ठीक है, ये मतलब ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्रतीत हो रही हैं मुझे, और मुझे इन सारी चीज़ों पर क्या है, लानत हो। ठीक है, तो मतलब आपको पता ही है कि Hamlet का जो, अगर आपने पूरी समरी देखी है तभी तो आप इंपॉर्टेंट लाइंस देख रहे होंगे, तो समरी आपको तो क्लियर होगी ही आराम से। अगर नहीं देखी है तो चैनल पे पड़ी हुई है समरी, आप देख लीजिएगा। तो वहाँ पर आप देखिए कि इसके जो फादर हैं उसकी डेथ हो जाती है, और डेथ क्या हो जाती है, मर्डर होता है। उसके अंकल क्लॉडियस ने ही उनको मारा होता है। तो वही इस बेचारे को क्या करना है, उसके इसका जो फादर है वो घोस्ट बन के मिलता है और बोलता है कि तो मेरा बदला लो। तो उस सिलसिले में ये जो भी काम करता है तो क्या कहता है, इसको ये लगता है कि इस समय मेरी ज़िंदगी में जो भी हो रहा है, मेरी ज़िंदगी में जो भी काम है वो कैसे हैं, सब बिल्कुल अनप्रॉफिटेबल हैं, बिल्कुल इस समय जो भी मेरी ज़िंदगी के काम हैं, क्रियाएं हैं, वो बिल्कुल फ्लैट हैं, स्टेल हैं, ठीक है। और इस समय संसार कैसा है, बिल्कुल मुझे अनवीडेड गार्डन की तरह लग रहा है। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए कहते हैं मुझे आश्चर्य हो रहा है कि इस संसार में इस प्रकार का परिवर्तन कैसे आ गया, ठीक है। क्योंकि अभी तक जब तक उसके फादर ज़िंदा थे तो मतलब सारी चीज़ें उसको अच्छी दिखाई देती थी, उसकी मदर भी उसके फादर को बहुत प्यार किया करती थी, आगे इसी में इसका जिक्र होगा। लेकिन अभी क्या है, उन्होंने दूसरी शादी कर ली है, तो इस तरह का ये जो चेंज है वो कैसे आ गया, वो बोल रहा है। फिर आगे देखिए, that it should come to this but two month did. अब यहाँ पर वो कहेंगे कि मतलब अभी तो मेरे पिता को मरे ज़्यादा समय भी नहीं हुआ, केवल उनकी मृत्यु को कितना दिन हुआ है, टू मंथ्स, सिर्फ और सिर्फ दो महीने ही हुए हैं। देखिए this slot come to me, मतलब मेरे पिता को मरे अभी ज़्यादा दिन हुआ भी नहीं, सिर्फ और सिर्फ सिर्फ दो दिन हुआ है, सॉरी दो मंथ हुआ है। आगे देखिए, Nay, not so much, not to so excellent a king that was to this Hyperion to a Satan. अभी ये दोनों क्या हैं इनका भी मैं बताऊंगी आपको। So loving to my mother that he might not beaten this wind of heaven visit her face too roughly, heaven and hell and earth. अब ये देखिए यहाँ पर देखिए वो क्या कह रहे हैं, यहाँ पर वो यही कह रहे हैं कि लविंग टू माई मदर, यानी वो मेरे माता को कितना प्रेम करते थे उसके बारे में ये बताएंगे। कौन, उसके फादर, ठीक। Must I remember why should why she would hang on him as if increase of appetite had gone. आगे देखेंगे, ठीक, यहाँ से देखते हैं, यहाँ तक उन्होंने अभी क्या कहा, उन्होंने कहा कि मेरे पिता को मरे अभी ज़्यादा दिन हुए भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ टू मंथ हुए हैं उनको मरे हुए, ठीक है। और आगे वो फिर कह रहे हैं कि मेरे पिता कैसे थे, सो एक्सीलेंट अ किंग, मतलब बहुत ही अच्छे राजा थे। और इस राजा यानी कि इस समय जो राजा है यानी कि जो क्लॉडियस है वो और मेरे पिता यानी कि मेरे फादर, दोनों में कितना बहुत ज़्यादा अंतर है, ज़मीन आसमान का अंदर है, अंतर है। मेरे जो पिता हैं वो जिसे बोलते हैं, जिसे अभी की बात की जाए, क्योंकि दोनों तो उसके फादर ही हुए। जब उसकी मदर ने दूसरी शादी कर ली तो क्लॉडियस भी तो अब उसका फादर ही हो जाएगा। तो उसके बाद देखिए, जिसे जिसे बोलते हैं कि Hamlet का पिता क्लॉडियस जो सैट सैट्री की भांति है, ठीक है, की तुलना में हाइपीरियन के समान प्रतीत होते थे। ठीक है, कैसे प्रतीत होते थे? हाइपीरियन के समान प्रतीत होते। यहाँ पर उन्होंने जो ये जो हाइपीरियन और सैट्रिन दो वर्ड दिए हुए हैं, ये उन्होंने अपने दोनों फादर, यानी कि एक तो उसके अंदर अंकल जिनसे उसकी माँ ने बाद में शादी की थी वो, और एक तो उसके रियल फादर जिनकी की डेथ हो गई है, तो दोनों की इन वर्ड से तुलना कर रहा है। ठीक है, वो ये कह रहा है कि मेरे जो पिता थे, पिता क्लॉडियस, जो किसकी तरह हैं, सैटर की भांति हैं, की तुलना में हाइपीरियन के समान प्रतीत होते थे। ठीक है, यानी उसके पिता, उसके पिता कैसे थे, हाइपीरियन के समान। तो यहाँ पर क्या है, कंपैरिजन किया गया है दोनों, आ, मतलब वो अपने इसे बोलते हैं चाचा क्लॉडियस में और अपने फादर में, तो दोनों को आप चाहे फादर ही समझो चाहे चाचा और आ, उसके फादर समझो। तो फिलहाल यहाँ पर यही है कि वो क्या कर रहा है, कंपेयर कर रहा है। So loving to my mother, ठीक, वो मेरी मम, मम, माता को कितना प्रेम करते थे, यानी कि मेरी माता को वो बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे। अब देखिए, that he might not beaten the wind of heaven visit her face too रफली। अब देखिए यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं, यहाँ पर वो ये कह रहे हैं कि वो इतना ज़्यादा मेरी माता को प्यार करते थे कि विंड को, यानी कि हवा को, वायु को भी वो इतनी परमिशन नहीं देते थे, इतनी अनुमति नहीं प्रदान करते थे कि वो मेरी माँ के गालों पर ज़ोर से आके टकराने का अपराध करे। ठीक है, समझ रहे हैं आप, मतलब कितनी बड़ी बात उसने कह दी, कितना बड़ा वो सोच रहा है, मतलब कह रहा है कि मेरे पिता जो है वो इतना ज़्यादा मेरी माँ को प्यार करते थे और मेरी माँ ने क्या किया, मेरे फादर को मरे अभी कुछ दिन ही हुए हैं, उसने तुरंत ही क्या की, दूसरी शादी कर ली। इसी के बारे में आगे वो चर्चा करेंगे, ये पूरा पैराग्राफ उसी से रिलेटेड है। ठीक है, तो इसीलिए मैंने सोचा कि आपको एक दो लाइंस बताने के बजाय ये पूरा पैराग्राफ बता दूं। जब आप पूरा पैराग्राफ पढ़ोगे तो आपके दिमाग में ये पूरा अच्छे से, जिसे बोलते हैं, सेट रहेगा, तो आप एग्ज़ाम में लाइंस आएंगी तो उनको कनेक्ट करके आराम से समझ जाओगे कि ये कहाँ से है। इसीलिए अदरवाइज़ मैं भी क्या कर सकती थी कि एक एक लाइन जो इंपॉर्टेंट है यहाँ से उठा के बता सकती थी, लेकिन मैंने ये बता दिया कि यहाँ पर टोटल कितनी, इस पैराग्राफ से आपकी कितनी है, टोटल तीन लाइंस निकलती हैं। ठीक, तो आप ध्यान रखो, तो इसीलिए मैंने पूरा इस तरह से डिटेल आपको बताया है। तो आगे देखिए, heaven and earth must I remember. ठीक, तो वो क्या कहते हैं कि मतलब मेरे पिता उनको इतना प्यार करते थे कि वे हवा को भी इतनी परमिशन नहीं देते थे कि वो आकर उनके गालों पर ज़ोर से टकरा जाए। उसके बाद देखिए, मस्ट आई रिमेंबर, हे भगवान क्या मुझे ये सब कुछ याद करना पड़ेगा? क्या याद करना पड़ेगा? अब देखिए वो यही कहेंगे कि किस तरह से, मतलब यहाँ पर वो सारी सीन क्रिएट, मतलब एक तरह से उसके दिमाग में होगी कि किस तरह उसके फादर की जब डेथ हुई थी तो उसकी मदर क्या पहन के गई थी और किस तरह से वही सारी चीज़ें अभी भी उसके पास हैं और अभी ज़्यादा दिन भी नहीं हुए और उसने दूसरी शादी कर ली। तो यहाँ पे पूरा वो चीज़ आने वाला है। तो आगे देखिए, मस्ट आई रिमेंबर का मतलब क्या है? मस्ट आई रिमेंबर का मतलब यही है कि हे भगवान क्या मुझे वो सब चीज़ याद करना पड़ेगा? अब क्या याद करना पड़ेगा देखिए, why she would hang on him as if increase to appetite had grown. आगे वो कह रहे हैं मेरी माता मेरे पिता के साथ इस तरह से हमेशा चिपकी हुई रहती थी, ऐसा लगता था कि उससे ज़्यादा प्यार तो कोई और कर ही नहीं सकता अपने पति को। ठीक है, समझ में आया? Why should hang on him, hang on him का मतलब क्या है? उनके ऊपर चिपके रहना। हैंग होना मतलब मेरे फादर के ऊपर क्या करती थी वो, बिल्कुल चिपकी रहती थी। और कैसे चिपकी रहती थी? ऐसा लगता था मानो कि उससे ज़्यादा प्रेम तो कोई अपने पति को कर ही नहीं सकता। आगे देखिए, By what it fed on and yet within a month let me not think on it. ठीक, अब आगे देखिए यहाँ पर वो कह रहे हैं कि फिर भी एक महीने भी नहीं हुआ, वन मंथ, अभी एक महीने भी नहीं गुजरा मेरे फादर को मरे हुए, और लोग मुझसे ये कहते हैं कि मुझे सब कुछ क्या करना चाहिए, भुला देना चाहिए। ठीक, और इतनी कम अवधि में ही मेरी माँ ने क्या किया, दूसरी शादी भी कर ली। और मुझसे सब लोग, क्योंकि क्लॉडियस जब मिलता है तो वो यही कहता है कि चलो इन सारी चीज़ों को भूल जाओ अब, तो वही वो कह रहा है कि अभी एक महीने भी नहीं बीता और लोग मुझसे क्या करते हैं, मुझसे ये अपेक्षा रखते हैं, मुझे ये कहते हैं कि तुम क्या करो, इन सारी चीज़ों को भूल जाओ, यानी कि जो भी हुआ उनको अब भूल जाओ इतने कम समय में। आगे देखिए, let me not think on it, मुझे अब इन चीज़ों पर क्या नहीं करना चाहिए, सोचना नहीं चाहिए। आगे देखिए, frality thy name is women, ये लाइन अब उस पैराग्राफ में तीन थी, तीन इंपॉर्टेंट लाइन, और ये चौथी है। ठीक है, यहाँ से एग्जाम में आपके आती है, तो ये फोर नंबर इंपॉर्टेंट लाइन। तो मैंने आपको चार कोट बता दी हैं, ध्यान रखिएगा, चार मैंने आपको बताई, ये चौथी है। Frality thy name is woman, a little month or era those shoes were old with which she followed my poor father's body like newborn all tears. ठीक, यहाँ तक देखिए, फिर आगे वो यही कह रहे हैं कि Hamlet कहता है कि मैं तो बस यही कहूँगा कि जो कमजोरी है, यानी कि ये जो स्त्री है, ये जो वुमेन है, ये क्या होती है, ये कमजोरियों का ढेर होती है, यानी कि दुर्बलताओं का ढेर होती है। फ्रेटर्निटी का मतलब होता है दुर्बलताएँ या कमजोरियाँ। तो frality thy name is women, यानी दुर्बलता, तुम्हारा दूसरा नाम क्या है, वुमेन है, यानी औरत है। तो कहने का मतलब ये है कि औरत जो है वो क्या है, दुर्बलताओं का ढेर है। उस Hamlet के हिसाब से औरतों को हमेशा सहारा चाहिए, ज़रूरत होती है उन्हें मर्द की। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि इतनी मतलब कमज़ोर होती हैं औरतें कि अभी मेरे फादर को मेरे एक महीना भी नहीं हुआ और तुरंत मेरी माँ ने क्या की, शादी कर ली दूसरी। तो इसीलिए वो एकदम परेशान है और इसीलिए ये स्टेटमेंट देता है कि frality thy name is women, ये अपनी मदर के लिए वो कहता है, ठीक है, स्पेशली उनसे कहता नहीं है, लेकिन उसके विचार उसकी मदर के शादी करने के बाद ही सारी औरतों के लिए ऐसे बनते हैं कि दुर्ब जो स्त्री होती है वो क्या होती है, वो दुर्बलताओं के ढेर के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है। आगे देखिए, अ लिटिल मंथ, अभी एक महीने का समय भी नहीं बीता, ठीक है, अ लिटिल मंथ, अभी एक महीने का समय भी नहीं बीता, दो शूज़ वर ओल्ड, और वो जो जूते मेरी माँ, ठीक है, नियोब की भांति मेरे पिता के अंत्येष्टि के जुलूस में पहनकर सम्मिलित हुई थी, ठीक है, यानी कि जो जूते पहनकर वो अभी मेरे पिता की जब अंतिम संस्कार हुआ था, उनकी अंत्येष्टि हुई थी, उसमें वो जूते वो पहनकर गई थी। यहाँ पे देखिए लिखा है ना, शी फॉलोड, यानी वो गई थी माई पुअर फादर्स बॉडी, यानी कि मेरे पुअर फादर का जब अंतिम संस्कार हो रहा था वहाँ पर वो गई थी। लाइक नीबो ऑल टीयर्स, वो निबोस की, नीबो, नियोब की भांति, ठीक है, नियोब की भांति गई थी, पूरे आंसू बहाते हुए। ऐसा लग रहा था जैसे वो कितनी ज़्यादा दुखी हो, और उस समय जो उसकी आंखें थी बहुत ही ज़्यादा आंसू से क्या थी, भरी हुई थी, ठीक है। वाई शी इवन शी, आगे वो कहता है कि क्यों उसने किया, उसने तो इतना समझ में आ गया होगा आप लोगों को, मुझे लगता है ये जो मैंने आपको पैराग्राफ बताया, ठीक है, ये पूरा Hamlet का ही स्टेटमेंट है, Hamlet ने ही बोला है। इसमें से चार इंपॉर्टेंट लाइन है जो आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होकर के आती हैं, ठीक, तो उनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अगर नहीं समझ में आता है तो आप मुझसे आराम से क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। Give every man thy ear, but few thy voice. Take each man's censure, but receive, uh, reserve thy, एक सेकंड थोड़ा छोटा कर लूँ तब आप लोगों को दिखेगा, हम्म, अभी ठीक है, thy judgment, ठीक है। Costly thy habit as the purse can buy, but not expressed in fancy, rich not gaudy. अब ये कौन बोलता है? ये जो स्टेटमेंट है ये किसका है? ये स्टेटमेंट है आपका पोलोनियस का। किसका है? पोलोनियस का स्टेटमेंट है, ठीक। अब देखिए वो क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है कि तुम्हें जो है मतलब गिव एवरी मैन दाई ईयर, तुम्हें जो है सबकी बातें सुननी चाहिए। एवरी मैन, तुमको अपना जो कान है वो सबको देना चाहिए। मतलब क्या है, तुमको हर किसी की जो बात है वो सुननी चाहिए। बट फ्यू दाई वॉइस, ठीक, लेकिन तुम्हें हर एक के साथ बात नहीं करना चाहिए। लेकिन फ्यू यानी तुम्हें कम ही लोगों के साथ वॉइस यानी कि क्या करना चाहिए, बात करना चाहिए, यानी तुम्हें हर किसी के साथ बात नहीं करना चाहिए। Take each man's censure but reserve thy judgement, तुम्हें जो है तुम हर एक, जिसे बोलते हैं तुम हर एक के मत को, यानी उसका क्या विचार है उसका तो तुम जानकारी प्राप्त कर सकते हो, उसको तो तुम जान सकते हो, ठीक है। टेक ईच मैन यानी तुम्हें हर व्यक्ति की जो सेंसर है यानी उसकी जो जानकारी है, सेंसर का मतलब क्या है यहाँ पे, सेंसर का मतलब है कि जानकारी, वो व्यक्ति क्या जानता है, क्या तुमसे बता रहा है, क्या कह रहा है, वो सब तुमको जानकारी रखना चाहिए, वो सब तुमको सुनना चाहिए। बट लेकिन जिसे बोलते हैं कि तुमको जो है वो किसी के, जिसे बोलते हैं किसी के मत पर निर्णय नहीं लेना चाहिए। कहने का मतलब क्या है कि सामने वाला अगर आपसे कुछ कह रहा है, उसका कुछ विचार है, उसका कुछ मत है, तो एज इट इज़ तुमको वो बातें नहीं फॉलो करनी है, ठीक। तुमको मान नहीं लेना है, दूसरे के मत को अपना मत नहीं बना लेना है। तुमको क्या करना है, हमेशा अपने बुद्धि विवेक से काम करना है। जैसे अभी भी क्या कहा जाता है, कहा जाता है ना कि सुनो सबकी करो अपनी, कहा जाता है ना, ये हम लोग के से बोलते हैं कहावत है। तो वही इसने भी कहा है, पोलोनियस ने कहा है। तो पोलोनियस जो है वो यही कहता है, पोलोनियस ये सारी चीज़ें किसको, अपने बेटे को एडवाइस करता है, ठीक। तो काफ़ी अच्छी अच्छी बातें इसमें ये बताता है। तो यही वो कहता है कि तुम्हें जो है सबकी बातें सुननी चाहिए और जिसे बोलते हैं कि तुम्हें मतलब हाँ, लेकिन हर किसी से बात नहीं करना चाहिए, यानी कम बोलना चाहिए, ठीक है। और सबके जो विचार हैं वो सुनने चाहिए, लेकिन सबके विचार मानने नहीं चाहिए, सबका जो जजमेंट है वो तुमको मानना नहीं चाहिए, तुमको अपने बुद्धि विवेक से काम करना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, costly thy habit as thy purse can buy but not expressed in fancy rich not gaudy. आगे कहते हैं तुम्हें अपने साधनों के अनुरूप, मतलब जो भी तुम्हारे पास चीज़ें हैं अवेलेबल हैं, उन्हीं के अनुसार तुम्हें अपने आप को जिसे बोलते हैं सम्मानित तरीके से अपने कपड़े पहनने चाहिए, ठीक है। वो सारी चीज़ें ध्यान रखना चाहिए। जो भी से बोलते हैं कि एक आ, देखने में जैसे कहते नहीं है सिंपल एंड सोवर, कहने का मतलब ये है कि वो चीज़ें अच्छी हों, वो चीज़ें जिसे बोलते हैं सम्मानित वस्त्र हों, लेकिन ऐसा ना लगे सामने वाले को तो कि तुम उसको क्या कर रहे हो, शो ऑफ कर रहे हो, ठीक है। तो वही वो कह रहे हैं कि वो चीज़ें रिच हो सकती हैं, महंगी हो सकती हैं, लेकिन नॉट गो गॉडी, यानी कि वो सारी चीज़ें तुमको ऐसी नहीं करनी है कि वो ऐसा लगे कि जैसे तुम दिखाने की कोशिश कर रहे हो, दिखावा। जैसे कुछ लोग होते हैं अगर कभी कोई महंगे शूज़ ले लिए तो कुछ लोगों की आदत होती है एक हज़ार का शूज़ लिए, दो हज़ार का शूज़ लिए तो हर जगह गाते फिरेंगे, दिखाते फिरेंगे। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो दस हज़ार का भी शूज़ कर खरीद लेंगे तो शूज़ तो शूज़ नॉर्मल है, वो आराम से अपना पहन रहे हैं, घूम रहे हैं, उसके बारे में किसी से बात नहीं करेंगे। तो वही यहाँ पर ये पोलोनियस कह रहा है कि तुम्हें जो है अपने जो भी तुम्हारे पास चीज़ें अवेलेबल हैं, जितनी भी तुम्हारे पास चीज़ें हैं, जो भी तुम्हारे पास साधन है, उसके अनुसार तुम्हें हमेशा अच्छा और सम्मानित वस्त्र ही धारण करना चाहिए। लेकिन तुमको जो वो सारी चीज़ें तुम धारण कर रहे हो, उन सारी चीज़ों का तुमको क्या नहीं करना चाहिए, दिखावा नहीं करना चाहिए। क्योंकि ये जो वस्त्र हैं, ये जो कपड़े होते हैं ना, यही देखिए, for the apparel oft proclaimed the man, यानी जो वस्त्र होते हैं, जो कपड़े होते हैं व्यक्ति की, वो ही व्यक्ति का चरित्र और उसका व्यक्तित्व का क्या करते हैं, प्रदर्शन करते हैं। जैसे कि आप देखिए इंटरव्यू में, आ, मैं थोड़ा सा इसलिए लिंक कर दे रही हूँ चीज़ों को ताकि एग्ज़ाम में जब आप बैठें, लाइन सामने आए तो मेरी बात आपके दिमाग में चलने लगे, तो आप आराम से लाइन को जो है गेस कर लो, इसीलिए मैं कनेक्ट कर दे रही हूँ, बाकी मैं एक लाइन में अर्थ बता के भी निकल सकती थी। तो फिलहाल आप ये समझिए कि यहाँ पर क्यों ऐसा कहा जा रहा है। यहाँ पर ये इसलिए है कि ये जो पोलोनियस है वो इस वो सजेशन दे रहा है, वो कह रहा है क्योंकि कपड़े जो हैं वो क्या करते हैं, व्यक्ति के चरित्र को, उसके उसका जो पर्सनालिटी है उसको दिखाते हैं। अब जैसे इंटरव्यू में है, आप चमक धमक वाले कपड़े पहनकर और इस तरह का पर्स लगाकर बिल्कुल उस तरह की चीज़ें करके नहीं जा सकते हो ना, उसका एक डिसेंट ड्रेस कोड होता है, ठीक, एक जिसे बोलते हैं उस तरीके से आपको जाना होता है। तो वो क्या करता है, वो आपका जिसे बोलते हैं पर्सनैलिटी है, आप किस तरह से सोचते हैं, क्या आपका विचार है, वो सारा आपका ड्रेसिंग सेंस से ही पता चलता है। इंटरव्यूअर जो होते हैं वो जज कर लेते हैं। और कई बार तो जैसे आप देखो जब वो होता है, जिसे बोलते हैं पहले लिया जाता है सेशन, तो उसमें वो बताते भी हैं, यानी जो प्रैक्टिस वगैरह करवाई जाती है काफ़ी कोचिंगों में। तो कहने का मतलब ये है कि ये वही कह रहे हैं कि तुम्हारे पास जो जितने भी साधन हैं, जितने भी पैसे हैं, उस हिसाब से तुम अच्छी चीज़ें पहनो, महंगी चीज़ें पहनो, लेकिन तुम उन चीज़ों का क्या मत करो, दिखावा मत करो सामने वाले को कि नहीं हाँ मैंने ये पहना है, वो पहना है। और वस्त्र जो है वो अच्छे पहनने चाहिए, क्योंकि उसी से व्यक्ति जो है वो अपने तुम्हारे चरित्र और व्यक्तित्व के बारे में अंदाज़ा लगाता है, उसी से क्या होता है, व्यक्ति के चरित्र का प्रदर्शन होता है। आगे देखिए, and they in France of best rank And station are oft a most selected and generous chief in that. आगे वो कह रहे हैं, हालांकि ये लाइंस तो आती नहीं है, ये जो लाइन है ये दो लाइन, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए क्योंकि यहाँ से फिर लाइन आएगी, ये फिर आपकी अगली इंपॉर्टेंट लाइन हो जाएगी, नीदर अ बोरोवर। तो दो लाइन क्या छोड़ूँ, इसलिए मैं सोच रही हूँ कि आपको इन दोनों लाइन्स का भी अर्थ बता देती हूँ। तो अभी उन्होंने क्या कहा कि जो कपड़े होते हैं वही व्यक्ति की क्या होते हैं, व्यक्ति के बारे में प्रोक्लेम करते हैं, प्रोक्लेम्स करते हैं, ठीक है। आ, उसके जो अपैरल होते हैं यानी उसके जो वस्त्र होते हैं वो व्यक्ति के बारे में, उसके व्यक्तित्व के बारे में बताते हैं, ठीक है। आगे देखिए वो यही कहेंगे कि जो फ्रांस के लोग हैं, ठीक, फ्रांस में जो लोग हैं वो विशिष्ट रूप से ऊंचे पदों पर होते हैं, महंगे और सम्मानित वस्त्र तो धारण करते हैं, धारण करते हैं, ठीक है। वो सारे लोग यहाँ पर वो फ्रांस में रहने वाले लोगों की एक तरह से तारीफ़ कर रहा है। वो कह रहा है कि दे इन फ्रांस, दे मतलब वो लोग जो फ्रांस में रहते हैं, इन फ्रांस, फ्रांस में हैं, ऑफ बेस्ट रैंक यानी अच्छी पोजीशंस पे, ठीक, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग हमेशा अच्छे वस्त्र क्या करते हैं, धारण करते हैं, ठीक है। क्लियर हो जाएगा। Most selected and general chief यानी कि जो लोग बहुत अच्छी पोजीशन पर, बहुत अच्छी जगह पर, बहुत अच्छे पद पर होते हैं, वो हमेशा क्या करते हैं, अच्छे कपड़े, अच्छे वस्त्र, सम्मानित वस्त्र क्या करते हैं, धारण करते हैं। अब देखिए अगला जो है, देखिए हमने देखा था उधर क्या है, आ, फोर लाइन देखी थी, चार लाइन देखी थी, ठीक, इंपॉर्टेंट। अब ये पांचवा कोट है important, give every man's ear, ठीक। उसके बाद छठवां आपका जो कोट हो जाएगा वो यहाँ से हो जाएगा, neither a borrower nor a lender be, ठीक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, तो सिक्स नंबर है ये। Neither a borrower nor a lender be, for loan oft loses both itself and friend, and borrowing dulls the edge of husbandry. अब यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं, यहाँ पर जो है, यहाँ पर वो कह रहे हैं कि ना तो आ, किसी दूसरे से पैसा उधार लो, ठीक है, और ना ही दूसरों को अपना जो धन है वो क्या करो, उधार दो, ठीक। नीदर अ बोरोवर, ठीक, यानी ना ही तुम किसी से बोरो करो यानी पैसा उधार लो, नॉर अ लैंडर भी, और ना ही तुम किसी को उधार देने वाले बनो। For loan oft loses both itself and friends. अब यहाँ पर कह रहे हैं कि वो जो जिसे बोलते हैं उधार देने वाला है, ठीक है, फॉर लोन मतलब जो उधार देने वाला व्यक्ति होता है, लूजेस वो खो देता है, बोथ यानी दोनों को, ठीक है, किन किन चीज़ों को, उन उधार के पैसों को, एंड फ्रेंडशिप यानी फ्रेंडशिप को, यानी कि वो जो धन देने वाला, अभी रीज़न मैं बताऊंगी क्यों ऐसा वो कह रहा है। तो आ, मतलब उधार ना किसी को देना चाहिए, ना किसी को से उधार लेना चाहिए, क्योंकि जो उधार देने वाला होता है वो अपना पैसा तो खोता ही खोता है, साथ में वो अपनी फ्रेंडशिप भी खो देता है। और एंड बोरोइंग, और जो लेने वाला होता है जिसने उधार प्राप्त किया है, dull dulls the edge of husbandry, यानी कि वो क्या करता है, जिसने उधार लिया है वो क्या करता है, वो व्यक्ति फिजूल खर्चे करने लग जाता है, ठीक है, फिजूल खर्चे में पड़ जाता है, फिजूल खर्चे करने लग जाता है। क्लियर है, यहाँ पर समझ में आया? अब यहाँ पर वो इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि अगर तुमने किसी से उधार, तुमने किसी को पैसे उधार दिए हैं और वो व्यक्ति जो पैसा तुम्हारा है उसको लौटा नहीं रहा है, ठीक है, उसको दे नहीं रहा है, वापस नहीं कर रहा है, तो क्या करोगे आप? झगड़ा करोगे या उसको मारोगे या फिर उससे ऐसे होता है कि मांगने जाओगे बार बार, नहीं देगा तो क्या करोगे, आपकी फ्रेंडशिप टूट जाएगी, ठीक, आपका मन फिर दोबारा उस व्यक्ति से नहीं लगेगा। और दूसरी चीज़ क्या है कि आपका पैसा तो चला ही जाएगा क्योंकि उसने दिया नहीं, तो ये जो है जो लोन दे रहा है उसको ये नुकसान होता है, और लोन लेने वाला क्या है, जब उसको पैसे मिल जाते हैं तो उसको लगता है अरे यार चलो खर्च करो, जब आएगा तो देंगे, अरे छोड़ो, बहुत सारे लोगों की ऐसी आदत होती है। तो इसीलिए वो कहा, इसीलिए वो कह रहा है नीदर अ बोरोवर, यानी कि तुम ना ही उधार लेने वाले बनो, नॉर अ लेंडर भी, और ना ही उधार देने वाले बनो। अब दोनों के ही उसने जो भी नुकसान है वो बता दिए। तो ये हमारी सिक्स नंबर कोट हो गई थी, ठीक है, क्या थी ये, सिक्स नंबर थी। आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, आगे है सेवन नंबर, इसको नंबरिंग कर लेते हैं। सेवन नंबर है, मैंने जो एक्ट और सीन है वो नहीं बताया है, ठीक, क्योंकि एक्ट और सीन एग्ज़ाम में आता नहीं है, लेकिन अगर आप लोग चाहो तो जैसे जो मैंने सबसे पहले बताया, सबसे पहला जहाँ से वीडियो स्टार्ट किया, सबसे पहला जो पैराग्राफ था, जो Hamlet का स्टेटमेंट था, वो एक्ट वन सीन टू से था, ठीक है। और अभी जो हमने पढ़ा जस्ट इससे पहले जो पोलोनियस का स्टेटमेंट था वो किससे था, वो एक्ट वन सीन थ्री से था, ठीक। तो इसको आप ध्यान रखेंगे अगर आपको रखना है तो, क्योंकि ऐसे पूछा तो जाता नहीं है, लेकिन कभी कभार आपको देखने को लिए मिलेगा कि एक आध बार जो है वो क्या किया गया है, पूछ दिया गया है, तो इसलिए अगर आप चाहो तो आराम से ध्यान रख सकते हो, ठीक है। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप ध्यान रखना चाहो या नहीं। वैसे इतना डिटेल में जो है वो पूछता नहीं है जनरली, लेकिन फिर भी अगर आपको मतलब लगता है कि नहीं मुझे आ, जिसे बोलते हैं जानना चाहिए, तो आप जान लो, मैं बताती चलूँगी। अब ये वाला जो स्टेटमेंट है सेवन नंबर, ये सेवन नंबर जो स्टेटमेंट है ये किसका है, ये मार्सेलस का स्टेटमेंट है, ठीक। मार्सेलस का स्टेटमेंट है एक्ट वन एंड सीन जो है वो आपकी फोर है, ठीक। Act one and scene four से ये स्टेटमेंट लिया गया है। वो कहते हैं, आ, कौन कहता है, मार्सेलस। मार्सेलस कहता है something is rooted in the state of Denmark. यानी कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वो कह रहे हैं कि डेनमार्क के राज्य में कहीं ना कहीं कोई ना कोई बहुत ही बुरा काम अवश्य हुआ है। ठीक, रूटेड का समथिंग इज रूटेड का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बहुत बुरी चीज़ जो है वो घटित हुई है। कहाँ पर? इन स्टेट ऑफ डेनमार्क, यानी कि डेनमार्क राज्य में, डेनमार्क राज्य में कुछ ना कुछ तो बुरा जो है वो अवश्य हुआ है। ये कौन कहता है? ये मार्सेलस कहता है। ठीक, ये आपने देख ही लिया कि एक्ट वन और सीन फोर से लिया गया ये स्टेटमेंट है। उसके आगे बढ़िए, उसके और ये मतलब थोड़ा सा साफ नहीं है लेकिन मैं पढ़ दूंगी तो आप इसको समझ लीजिएगा, ठीक, नोट कर दूंगी। ये आपका इंपॉर्टेंट लाइन एट है और ये क्या है, द सर्प, द सरपेंट, सरपेंट का मतलब क्या होता है, सांप। That did sting thy father now wears his crown. ठीक, ये, ये स्टेटमेंट किसका है, ये घो, अरे यार एक सेकेंड, ये एट नंबर है और ये स्टेटमेंट किसका है, ये घोस्ट का है। ठीक है, घोस्ट जो है वो Hamlet से कहता है कि वो जो सर्पेंट है, सांप है, उसने दैट डिड स्टिंक्ट, जिसने तुम्हारे फादर को, दाई फादर यानी तुम्हारे फादर, योर फादर, जिसने तुम्हारे फादर को, अ, डसा है, वो सांप जिसने तुम्हारे फादर को डसा है, नाउ वियर्स हिज क्राउन, उसने उसी का जो क्राउन है वो पहन रखा है। अब किसके बारे में ये कह रहा है, तो ऑब्वियसली उसका जो फादर है वो उसके ही भाई यानी कि Hamlet के चाचा क्लॉडियस के बारे में कह रहा है कि यहाँ पर उसने जो सरपेंट कहा है वो किसको कहा है, क्लॉडियस को ही कहा है कि उस सरपेंट ने यानी कि क्लॉडियस ने ही मुझे डसा है, तुम्हारे फादर को डसा है, और उसने ही अब क्या किया है, मेरा जो क्राउन है, मेरा जो राज्य है, मेरा जो, अ, राजमुकुट है वो क्या किया है, पहना है, यानी कि अब वो राजा बन गया है मुझे मार करके। ठीक, क्लियर है यहाँ पर ये घोस्ट ने कहा है Hamlet से और ये आठवीं इंपॉर्टेंट लाइन है और, अ, एक्ट, अ, वन सीन फाइव की लाइन है। किसकी है, एक्ट वन एंड सीन फाइव की। ठीक, इसको आप नोट कर लीजिएगा। वैसे ये इतना आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं तो आप टेक्स्ट होगा या इंपॉर्टेंट लाइंस बहुत जगह पे हैं तो वहाँ से आप नोट कर लीजिएगा। मैं फिर से एक बार पढ़ दे रही हूँ। The serpent that stinged thy father, thy का मतलब होता है your, thy father now wears his crown, उसने तुम्हारा क्राउन जो है वो पहना है। ठीक है, यानी कि डेनमार्क का क्या है, राजा बन गया है। आगे देखिए होरेशियो का ये स्टेटमेंट है। होरेशियो क्या कहता है, there is need no ghost my lord come from the grave to tell us this. ठीक, ये स्टेटमेंट जो है वो किसका है, वो स्टेटमेंट होरेशियो का है। होरेशियो क्या कहता है, there is need no ghost.
जस्ट एक सेकंड, मुझे लगा था कुछ प्रॉब्लम हो गई, ये चल नहीं रहा है, इसलिए मैं इसको चेक करने में लग गई थी, लेकिन ठीक है ये चल रहा है। एक्चुअली आज जो वीडियो है ना वो मम्मी के मोबाइल से बना रही हूँ, इसीलिए मैं थोड़ा सा मतलब जिसे बोलते हैं परेशान भी हूँ, इसलिए है क्योंकि इस टाइम पे जो है वो उनकी कॉल बहुत आती है, जैसे कि पापा की हो गई, भाई की हो गई, तो कॉल आती है, तो इस वजह से मुझे लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि कॉल आ जाए। खैर चलिए देख लेते हैं, अभी तो काफ़ी है। तो देखिए होरेशियो क्या कहता है, होरेशियो कहता है there is need no ghost, यानी कि यहाँ पर जिसे कहते हैं इस प्रकार की बात को, यानी जो भी बताई जा रही है उस तरह की बात को बताने के लिए किसी भूत को कब्र से बाहर आने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, Hamlet और होरेशियो में बात हो रही है, तो Hamlet जो है, होरेशियो जो है ये बात Hamlet से कह रहा है कि there is no, there is need no ghost, यहाँ पर किसी भी भूत की, किसी भी घोस्ट की ज़रूरत नहीं है। My lord come from the grave to tell us this, इन सारी बातों को बताने के लिए। क्लियर है। अगर बात करें एक्ट और सीन की तो ये एक्ट वन सीन फाइव से ही लिया गया है। आगे देखिए, the time is out of joint, O cursed spirit that ever I was born to set it right, nay come let's go together. ये किसका है? ये Hamlet का, जिसे बोलते हैं स्टेटमेंट है। ये भी एक्ट वन और सीन जो है फाइव से लिया गया है। ठीक, अब यहाँ पर देखिए क्या कहा जा रहा है। यहाँ पर Hamlet कह रहा है कि the time is out of joint, यानी ये जो समय है, ये जो वर्तमान समय चल रहा है, वर्तमान समय में इस राज्य में कोई बहुत ही गंभीर जो है वो दुर्घटना हुई है। आगे देखिए, ओ कर्स्ड स्पिरिट, ये ओ कर्स्ड स्पिरिट जो है वो किसके लिए यूज़ हुआ है? ये उसके खुद के लिए यूज़ हुआ है, यानी वो खुद को कहता है कि मैं कितना कर्स्ड स्पिरिट हूँ, यानी कि मैं कितना अभागा हूँ, that ever I born to set it right, कि मेरा ही जो जन्म है वो इन सारी चीज़ों को राइट करने यानी ठीक करने के लिए, मेरा जो बॉर्न है, मेरा जो जन्म है वो इन सारी चीज़ों को क्या करने के लिए, ठीक करने के लिए हुआ है। मेरे ऊपर ही ये पूरा उत्तरदायित्व है कि मैं ही इन सारी चीज़ों को ठीक करूँ। ने कम लेट्स गो टुगेदर, आओ हमें साथ साथ चलना चाहिए। ठीक है, ऐसे सब लोग जो है वहाँ से चले जाते हैं। तो ये जो है आपका एक्ट टू सीन वन का है, आप नोट कर लो, एक्ट टू एंड सीन आपकी वन है। ठीक, इसमें आपको समझ में आ गया कि Hamlet क्या कह रहा है। Hamlet यही कह रहा है कि ये जो समय है, इस समय में राज्य में कुछ भी बहुत दुर्घटनापूर्ण, कुछ बहुत गंभीर हुआ है और मैं इतना दुर्भाग्यशाली, मैं इतना अभागा हूँ कि मैं ही जो है जन्मा हूँ इन सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली उसके फादर के साथ ऐसा हुआ है और वो ज, वो उसका बेटा है तो वो ही बदला लेगा और बदला लेने में उसको क्या करना पड़ेगा, उसको भी मर्डर करना पड़ेगा या मर्डर करवाना पड़ेगा। तो इसीलिए वो कह रहा है खुद को क्या, कर्स्ड स्पिरिट। आगे देखिए। <clears throat> देखिए अब मैं काउंट नहीं कर रही हूँ, आप लोग काउंट करते चलना कितने इंपॉर्टेंट हुए हैं, क्योंकि मैं एक्चुअली जो है वो भूल गई हूँ कहाँ तक हमने काउंट किया था। यहाँ तक हमने किया था शायद सेवन एट नाइन एंड ये टेन इलेवन ट्वेल्व और ये थर्टीन। आई थिंक ये थर्टीन है, आप लोग देख लीजिएगा कि ये कौन सी वाली इम्पोर्टेंट लाइन है, ठीक, कितने नंबर की। वैसे आपको नंबर से क्या करना है, आपको चीज़ें समझ में आनी चाहिए, ठीक। आप लोग बताइएगा ज़रूर एक बार मुझे कि कैसी लगी, मतलब ये सारी चीज़ें क्या आपको समझ में आई या नहीं समझ में आई। कहीं कोई कन्फ्यूज़न होगा तो आप आराम से मुझसे क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। ये जो स्टेटमेंट है ना, ये therefore since brevity is the soul of wit, ये जो स्टेटमेंट है ये किसका है, ये पोलोनियस का है, ठीक। ये पोलोनियस जो है वो uh, किससे बात कर रहा है, रानी से बात कर रहा है और उसी समय ये बातें दोनों के बीच में होती हैं। तो वो क्या करता है, पोलोनियस बताता है कि तुम्हारा जो बेटा है वो क्या हो गया है, मैड हो गया है, पागल हो गया है, तो उसी के बारे में सूचित करता है। तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा, देख, देखते हैं ये statement. Therefore, since brevity is the soul of wit and tenderness the limbs and outward flourish, I will in uh, I will be brief. Your noble son is mad, mad call I it for to define true madness. What is it but to be nothing else but mad? But let that go. आगे वो यही कहता है कि मैं जो है ये सारी चीज़ें आपको क्या है बहुत ब्रीफ में, बहुत संक्षेप में बताऊंगा कि किसी भी वस्तु के संबंध में मेरा जो बयान होगा, मैं भी जो बोलूँगा वो आर्टिफिशियल नहीं होगा, वो कृत्रिम नहीं होगा, यानी कि वो क्या होगा, बिल्कुल ट्रूथ होगा, बिल्कुल सच होगा। आपका जो पुत्र है वो कैसा हो गया है, बिल्कुल पागल हो गया है। Your noble son is mad, आपका जो बेटा है, आपका जो पुत्र है वो क्या हो गया है, पागल हो गया है। और आगे देखिए, मैड कॉल आई, यानी मैं उसको क्या कहूँगा, मैं तो उसको पागल ही कहूँगा, क्योंकि इफ़ यानी कि क्योंकि अगर मैं आ, हम पागलपन का विश्लेषण करें तो हमको यही पता चलेगा कि दिमाग का ख़राब होना और पागलपन में कोई भी अंतर नहीं है, क्योंकि लोग उसको कहते थे कि इसका दिमाग ख़राब हो गया है, दिमाग ख़राब हो गया है, तो वही वो पोलोनियस कह रहा है कि दिमाग के ख़राब होने में और आ, पागल होने में कोई भी अंतर नहीं है। To to define true madness, अगर मुझे ट्रू मैडनेस के बारे में बताना होगा तो मैं तो यही कहूँगा कि नथिंग एल्स बट मैड, यानी कि वो बिल्कुल पागल हो गया है और कोई भी अंतर नहीं है किसी का दिमाग ख़राब होने में और पागल होने में, ठीक है। बट लेट दैट गो, लेकिन हमें इस मामले को क्या करना चाहिए, यहीं पर ख़त्म कर देना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आ, आगे कौन सा स्टेटमेंट है। मतलब जिसे बोलते हैं कि ब्रेविटी क्या है, ब्रेव ब्रेविटी जो है is the soul of wit, ठीक है। इन चीज़ों को भी आप ध्यान रखिएगा, ये सारी जो है वो आपकी क्या हो रही हैं, इंपॉर्टेंट लाइंस हो जा रही हैं, ठीक। यानी वो यही कहता है कि मैं क्या करूँगा, मैं जो है जिसे बोलते हैं आपका समय नहीं बर्बाद करूँगा, लेकिन मैं यही बताता हूँ कि आपका जो बेटा है वो क्या हो गया है, पागल हो गया है। हालांकि जो आत्मा होती है वो जिसे बोलते हैं उसका एक गुण होता है कि वो आ, उसके ब्रेविटी होती है उसके अंदर, लेकिन आपका जो बेटा है क्या हो गया है, पागल हो गया है। आगे ये स्टेटमेंट क्या है, ये भी पोलोनियस का ही है, ठीक, पोलोनियस का ही स्टेटमेंट है। अब देखिए ये क्या है, ये भी एक्ट टू और सीन टू से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है, एक्ट टू और सीन टू से लिया गया है। देखिए इसमें, madam I swear I use no art at all that he is mad, it is true, it's true, it's pity and pity, it's it is sorry this it this true a foolish figure, but farewell it, for I will use no art. Mad, let us grant him then and now remains that we find out of cause of this effect, or rather say the cause of this defect. For this effect defect comes by cause, but it remains and remi- uh, reminders thus perpends. I have a daughter, have थोड़ा सा एक second, hmm whilst she she is mine, who in her duty and obedience mark hath given me this, now gather and surmise. ठीक, अब ये देखिए ये क्या है, ये जो बातें अभी तक चल रही थी ना, पोलोनियस उससे बोल रहा था कि मैं जिसे बोलते हैं बातें बहुत ही छोटे-छोटे संक्षेप कम शब्दों में आपको बता दूंगा, और कि आपका बेटा क्या है, पागल हो गया है, ठीक है।
तो रानी क्या बोलती है, रानी बोलती है कि हाँ मुझे जो है वो टू द पॉइंट बात पसंद है, यानी कि बात को तुम एग्जैक्टली जैसी है वैसी कहो, बिल्कुल कृत्रिमता भरे तरीके से जो बातों को घुमा फिरा कर कहा जाता है उन चीज़ों से मैं क्या करता हूँ, घृणा करता हूँ। तो फिर ये क्या करता है, ये रिप्लाई करता है। तो ये पोलोनियस रिप्लाई करते हुए कहता है कि मैडम I swear, यानी कि महारानी मैं क्या करता हूँ, कसम खाता हूँ, मैं स्वेयर करता हूँ कि आ, मुझे मैं ये सारी चीज़ें क्या है, मैं जो भी बोल रहा हूँ मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि मैं किसी भी प्रकार की मतलब अभिव्यक्ति की कला का प्रयोग नहीं कर रहा हूँ, यानी कि मैं किसी भी तरीके से बात को घुमा फिरा कर नहीं बोल रहा हूँ, मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ। ये बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल ट्रुथ है कि Hamlet क्या हो गया है, पागल हो गया है, ठीक है। फिर देखिए वास्तव में ये दुख की बात है कि ये सत्य है और ये वास्त ये वास्तव में सत्य है कि यह दुखद है। समझ में आया? देखिए यहाँ पर है ना, देखिए इट इज़ ट्रू, ये सत्य है, इट इज़ ट्रू इट्स पिटी, कि ये जो सत्य है ये कैसा है कि Hamlet पागल हो गया है, और ये जो सच है ये कैसा है, ये बहुत ही दुख की बात है, ठीक। And pity this is truth, यानी कि और वास्तव में ये सत्य है कि ये जो घटना है ये कैसी है, ये दुखद है, ठीक। आगे देखिए, ये यहाँ से देखिए, I will use no art, यानी कि मैं कोई भी कला का प्रयोग नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई भी बातों को घुमा फिरा कर क्या कर रहा हूँ, नहीं कह रहा हूँ। मेरा कोई ऐसा अभिव्यक्ति का बेहुदा तरीका जिसे बोलते हैं आ, हो, जो भी हो सकता है, बट फेयरवेल इट, मैं उसको क्या करूँगा, मैं उसका त्याग किए देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं किसी भी तरह की चालाकी का प्रयोग आपके सामने नहीं करना चाहता हूँ। देखिए बट फेयरवेल इट मतलब अगर ऐसी कोई चीज़ हो सकती है, यानी अगर कोई ऐसी चीज़ हो सकती है, कोई कला, तो मैं क्या है उसको छोड़ दूँगा, मैं यानी मैं आपके सामने किसी भी इस तरह की चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहता हूँ। हम हमको ये सारी चीज़ें, यानी आपको भी हमको भी, हम लोगों को ये चीज़ें समझ लेना चाहिए कि जो Hamlet है वो कैसा हो गया है, वो पागल हो गया है। अब हमारा ये कर्तव्य है, हमारा ये काम है कि हम उसके पागलपन और जो भी उसके बुद्धि में कमी आई है उसका पता लगाएं कि आखिर क्या कमी है, क्या कारण है, किस वजह से वो क्या हो गया है, पागल हो गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा है ना, that we find out cause of this effect, यानी ये जो इफ़ेक्ट है, यानी ये जो पागलपन उसके ऊपर पड़ा है, इसका कॉज, इसका रीज़न क्या है, फाइंड आउट। हम लोग क्या करिए, चलिए हम लोग फाइंड आउट करते हैं। अब इस बात पे बात करने का कि वो पागल है, पागल है, पागल है, कोई मतलब नहीं है। अब हम इसका क्या करते हैं, सॉल्यूशन ढूंढते हैं, हम ये जानने की कोशिश करते हैं, ये फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि उसके इस इफ़ेक्ट का, उसके इस पागलपन का कारण क्या है, इसका कॉज क्या है, ठीक है।
क्योंकि इस कमी का कोई कारण तो ज़रूर होगा, ठीक। और rather say the cause of this defect, यानी इस कमी का, ये जो कमी उसके अंदर आई है उसके पीछे कोई ना कोई कारण तो ज़रूर होगा। ये समस्या इस प्रकार है, सोचिए कि मेरे मेरे पास एक लड़की है जिसको कि मैं उस समय तक अपनी लड़की मान सकता हूँ जब तक वो मेरी है। अप, मेरे अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए उसने मुझे ये पत्र दिया और इस पत्र को आप खुद सुनिए और क्या करिए, निष्कर्ष निकालिए। Hamlet के द्वारा जो है वो लेटर दिया गया था किसको, उसकी बिलव्ड को। तो वो जो बिलव्ड है वो किसकी बेटी है, वो पोलोनियस की ही बेटी है। ये सारी चीज़ें तो आपने वहाँ पर देखी ही होगी समरी में। तो वो क्या करता है, वो जो आ, मतलब जो लेटर होता है वो किसको दे देती है, अपने फादर को दे देती है। तो वही लेटर लिए हैं यहाँ पर पोलोनियस और वो यही कह रहे हैं कि आपका बेटा पागल हो गया है, मैं चीज़ों को बिल्कुल संक्षेप में बताऊँगा, घुमा फिरा कर नहीं कहूँगा, आपका बेटा पागल हो गया, आप इस बात पे यकीन कीजिए। हालांकि ये बात जो है दुखद है, लेकिन फिर भी आप इस बात को यकीन कीजिए और मेरी मानिए तो इस बात पर विचार करने से बेहतर है कि इस बात पे विचार कीजिए कि उसके पागलपन का आखिर कारण क्या है। फिर वो ये कहता है कि आ, मेरे पास जो है वो एक डॉटर है, I have a daughter, मेरे पास क्या है, एक डॉटर है, have which she is mine, और वो तब तक ही मेरी डॉटर है, कब तक, जब तक वो मेरी बात मान रही है, मेरे द्वारा कहे गए चीज़ों का क्या कर रही है, पालन पालन कर रही है। Who in her duty and obedience, यानी कि जब तक वो क्या कर रही है, मैंने जो चीज़ें उसको बताई हैं, जो भी ज्ञान उसको दिया है, जो भी शिक्षा उसको दी है, उनका जब तक वो पालन कर रही है तभी तक क्या है, वो मेरी बेटी है। नाउ गैदर एंड सरप्राइज, ठीक। तो अब वही ये कहते हैं कि आप खुद ही इन चीज़ों को सुनिए और सॉरी सरप्राइज नहीं है, सरमाइज, यानी और खुद ही क्या करिए, इन चीज़ों का क्या है, निष्कर्ष निकालिए। क्लियर है? अब देखिए अगला जो स्टेटमेंट है वो देखिए, उसमें क्या है, उसमें वो जो टेक्स्ट है उसको पढ़ा जा रहा है, क्या है, Doubt thou the stars are fine, doubt that the sun doth move, doubt truth to be a liar, but never doubt doubt I love. O dear Ophelia, I am ill at these numbers, I have no art to uh, reckon my crowns, but that I love thee best, O most best, believe it ordained. अब ये देखिए वो जो लेटर था जो उसने दिया था उसी लेटर को क्या करता है पोलोनियस, क्या करता है, पढ़कर सुनाता है। तो उस लेटर में अब जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं, Hamlet ने जो भी लिखा है अपनी गर्लफ्रेंड को, वो सारी चीज़ें अब क्या होंगी, वो सारी चीज़ों को पढ़ करके पोलोनियस जो है वो उसकी माँ को समझाता है, बताता है। अब इसमें वो क्या कहता है, वो कहता है कि तुम इसमें संदेह कर सकती हो। किसमें संदेह कर सकती हो? कि तारे आग और शोले भरना क्या है, बंद कर सकते हैं, ठीक। यानी तुम इस बात में शंका कर सकती हो, इस बात में डाउट कर सकती हो कि तारे आग, आग और शोलों से क्या है, भरे हुए हैं, यानी कि तारे जो हैं वो गर्म होते हैं, ठीक। इस बात पे तुम क्या करती हो, शंका कर सकती हो। तुम इस बात पे भी शंका कर सकती हो कि सन डथ मूव, कि सन जो है वो मूव करता है, यानी सर, सन जो है वो पूरब से निकलकर पश्चिम को जाता है। इस चीज़ पर, यानी सन के मूवमेंट पे तारे गर्म होते हैं, तारों के अंदर फायर होती है, यानी कि वो शोलों और आग से भरे हुए होते हैं। इन दोनों बातों पर तुम क्या करती हो, शंका कर सकती हो, ठीक है। तुम इसमें संदेह कर सकती हो कि झूठ ही सत्य है, ठीक है। तुम इस बात पे भी शंका कर सकती हो कि truth to be a liar, कि जो झूठ होता है वो ही सत्य है, इस बात पे भी तुम शंका कर सकती हो। But never doubt I love, लेकिन तुम इस बात पर कभी भी संदेह मत करना, कभी भी संदेह मत करो कि मैं तुमसे क्या करता हूँ, प्रेम करता हूँ। I love, ये Hamlet लिखा रहता है अपनी गर्लफ्रेंड के लिए, ठीक है। वही वो कहता है कि तुम एक बार के लिए स्टार्स के ऊपर डाउट कर सकती हो, तुम सन के ऊपर डाउट कर सकती हो, तुम सच के ऊपर डाउट कर सकती हो, लेकिन तुम कभी भी मेरे प्यार पे डाउट मत करना कि मैं तुम्हें क्या करता हूँ, प्रेम करता हूँ, ठीक है। आगे देखिए, ओ डियर ओफीलिया, ओ प्यारी Ophelia, I am ill all these numbers. वो यही कहता है कि ओ मेरी प्यारी ओफीलिया, मैं अच्छी कविता तो नहीं कर सकता, ठीक है, मेरे अंदर ये आर्ट नहीं है कि मैं तुम्हें मतलब, अ, ये सारी चीज़ें कविता के माध्यम से अभिव्यक्त करूँ, लेकिन मैं अपने दुखों को अभिव्यक्त करने के लिए जो कला होती है, जो, अ, पोइट्री होती है, जो आर्ट होती है, उससे क्या हूँ, अनजान हूँ, अनभिज्ञ हूँ, यानी नो आर्ट, मेरे पास ऐसी कोई कला नहीं है कि मैं क्या कर सकूँ, मैं पो-, पोइट्री कर सकूँ या इस तरह की कोई कविता लिख सकूँ, ठीक है। फिर भी तुम मेरे ऊपर क्या करो, विश्वास करो कि मैं तुमसे क्या करता हूँ, प्रेम करता हूँ, प्यार करता हूँ। Thine ever mo-, ever more most dear lady which is the machine is to him. आगे वो यही कहता है कि, अ, तुम इस बात पर विश्वास करो कि मैं तुमसे क्या करता हूँ, प्रेम करता हूँ, और प्यारी महिला, अच्छी महिला, डियर लेडी, प्यारी पेन यार, अ, डियर लेडी, तुम जब तक इस शरीर में, या इसे बोलता है कि जब तक इस शरीर में जान है, this is, this machine is to him, यानी कि जब तक ये शरीर काम कर रहा है, मशीन की तरह चल रहा है, यानी जब तक इसमें जान है, तब तक तुम इस बात पे बिल्कुल शंका मत करना कि मैं तुमसे क्या करता हूँ, प्यार करता हूँ, और इस बात पर तुम क्या करो, बिलीव करो, विश्वास करो। क्लियर हो गया आराम से। तो ये एक्ट टू सीन टू का लाइन है, ये, अ, जिसे बोलते हैं कि आपका पोलोनियस का ही स्टेटमेंट है। पोलोनियस जो है वो उसकी मदर को जो है सारी बात बता रहा होता है कि तुम्हारा बेटा जो है वो पागल हो गया है और उसके पागल होने के पीछे क्या रीज़न है, इसको तुम जानो। और जब रीज़न बताता है तो क्या करता है, वो जो लेटर होता है वो ही पढ़कर सुनाने लगता है जिसको कि ओफीलिया को दिया रहता है Hamlet, उसी लेटर को। आगे देखिए, Hamlet, ये भी आपका एक्ट टू सीन टू का ही स्टेटमेंट है। Why then this no, none to the none to you, for there is nothing either good or bad, but thinking make it so. To make it is a prison. ये देखिए कितनी बेहतरीन लाइन है ना, Hamlet ने कही हुई है, बहुत ही अच्छी लाइन है। इसमें देखिए ये सारी चीज़ें जो आप पढ़ रहे हो ना, ये सारी चीज़ें क्या है, डेली रूटीन में भी हम इन सारी चीज़ों के बारे में बात करते ही रहते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, तब तक तुम्हारे लिए कैद खाना नहीं है क्या, ये जो संसार है, ये जो वर्ड है, ये तुम्हारे लिए तब तक क्या है, तब तक कैद खाना नहीं है जब तक तुम इस बात को समझते हो कि ये जो संसार है इसमें वास्तव में कोई भी चीज़ कैसी गुड और बैड, गुड और बैड नहीं होती है। कोई भी चीज़ क्या है, अच्छी और बुरी नहीं होती है। But thinking make it so, लेकिन जो तुम्हारे विचार हैं वो किसी भी चीज़ को बुरा या अच्छा बनाते हैं, ठीक है। To make it a prison, ठीक, यानी कि ये जो संसार है ये तब तक के लिए प्रिजन, ये कैद खाना नहीं है। कब तक, जब तक इस संसार में ये मतलब कि बुरा और अच्छा ये किस पर निर्भर करता है, ये विचारों पर निर्भर करता है कि हम कैसा सोचते हैं, ठीक है। मेरे, मेरे विचार से अगर तुम मेरी थिंकिंग की बात करो तो ये जो संसार है, ये जो पूरा वर्ल्ड है, ये कैसा है, ये एक प्रिजन है, ये एक कैद खाना है। लेकिन इस कैद खाने के अंदर, इस संसार के अंदर कोई भी चीज़ गुड और बैड नहीं है। जो हमारी थिंकिंग होती है वो ही चीज़ों को कैसी बनाती है, अच्छा या बुरा, यानी कि गुड या बैड बनाती है। क्लियर है? अब मुझे लगता है इसको तो समझाने का बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होगा, क्योंकि इस चीज़ को तो आप समझ ही रहे होंगे। जैसे कहा ही जाता है कि अगर आप सुंदर हैं, सुंदर मीन्स अगर आपका नज़रिया सुंदर है, आप चीज़ों को एक प्योर नज़रिए से देखते हैं, तो आपको दिखाई देने वाली जो चीज़ होती है वो अपने आप क्या होती है, सुंदर होती है। आगे देखते हैं, फिफ्टी सिक्स मिनट हो गए हैं, ज़रा मैं देख लूँ कितना और है, कहीं कॉल ना आ जाए तो फिर अभी तो काफ़ी है। तो ऐसा करती हूँ मैं कि ये जो वीडियो है ना, इसको यहीं पर एक सेकेंड एक सेकेंड बंद करती हूँ। उसके बाद मैं एक वीडियो और बनाऊंगी और उसके बाद दोनों वीडियो को जोड़ करके, मतलब मिलेगा तो आपको एक साथ में, लेकिन मैं वीडियो को दो बार में बनाऊंगी, क्योंकि एक मिनट में देख लूँ टाइम क्या हो रहा है। टाइम हो गया है एग्जैक्टली। अब इस पर फ़ोन आने स्टार्ट हो जाएंगे तो मैं नहीं चाहती कि बीच में जो है वो क्या हो, जिसे बोलते हैं रुकावट आए।
तो इसीलिए जो है अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको दूसरा मैं आपको बना दूंगी पार्ट टू, तो उसमें क्या, लेकिन चीज़ें आपको एक साथ मिल जाएंगी, आप बिल्कुल उसके लिए परेशान ना होइए, ये ना सोचिए कि हमको दो टुकड़े में मिलेगी तो हमको ढूंढना पड़ जाएगा, आपको एक ही में मिलेगी। बस ये वाला जो है लाइन देख लेते हैं, उसके बाद हम बंद करेंगे, क्योंकि इसके बाद जो है फिर वो स्टार्ट हो जाएगा Hamlet का। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है इसमें देखिए क्या है, ये स्टेटमेंट है Hamlet का ही, what a piece of work is man, how noble is reason. अब यहाँ पर देखिए हाउ इन्फानाइट इज़ फैकल्टी. अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यही है कि ये जो Hamlet है वो जैसे कि अभी बोल रहा था कि कोई भी चीज़ अच्छी और बुरी कैसी होती है वो हमारे विचारों पर निर्भर करती है, तो वही वो कह रहा है कि ये जो व्यक्ति का निर्माण, मतलब व्यक्ति निर्माण का कितना उत्कृष्ट जिसे बोलते हैं आदर्श है, क्योंकि जिसे बोलते हैं ईश्वर ने क्या किया है, ईश्वर ने हम लोगों का निर्माण किया है, तो वही वो कह रहा है कि what a piece of work is man, यानी कि काम का कितना उत्कृष्ट उदाहरण है, वो कौन है, वो व्यक्ति है, वो मैन है, ठीक। वो अपनी तर्क शक्ति में कितना उत्तम है। यहाँ पर आगे ये आप पूरा पैराग्राफ पढ़ेंगे ना तो पूरा आपको यही पता चलेगा कि वो जो व्यक्ति होता है उसके अंदर क्या-क्या क्वालिटी होती है, वो किन-किन चीज़ों में अच्छा होता है। वही इसमें बताया गया है कि वो क्या है, वो अपनी तर्क शक्ति में उत्तम होता है, वो अपनी बुद्धि में, उसके पास असीमित बुद्धि होती है, उसका जो व्यवहार होता है, ठीक, उसका जो बिहेवियर होता है वो कैसा होता है, वो बिल्कुल आकर्षक होता है, वो अपनी जिसे बोलते हैं क्रियाओं में अच्छा होता है। तो कहने का मतलब है यहाँ पर यही सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो यहाँ से जो इम्पोर्टेंट लाइन आपकी बनती है, जो एग्ज़ाम में पूछी जाती है, वो यही बनती है, what a piece of work is a man, यही पूछी जाती है, ठीक, ये लाइन पूछी जाती है। तो इसको आप समझ लीजिए, ये आपकी एक्ट टू सीन टू से है, Hamlet महोदय ने इस लाइन को कहा है, ठीक। अब यहाँ से मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊँगी, ठीक। आप लोग एक बार मुझे बताइएगा ज़रूर कि आप लोगों को जो वीडियो है वो कैसा लगा, मेरा समझाने का तरीका आपको कैसा लगा, क्योंकि ये जो इम्पोर्टेंट लाइंस है ना, ये इम्पोर्टेंट लाइंस में आपके लिए फ़र्स्ट ये वीडियो होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट लाइंस का ये क्या होगा, फर्स्ट वीडियो। इससे पहले जो है वो सारी आपकी समरी है, एग्ज़ाम पॉइंट जो है वो दिए गए हैं, ये सारी चीज़ें दी गई हैं, लेकिन जो जिसे बोलते हैं कि इम्पोर्टेंट लाइंस वो अभी तक नहीं बताई गई हैं। तो इम्पोर्टेंट लाइंस का सिलसिला आपका अभी से स्टार्ट हो जाता है। पहले मैं आपको Hamlet कवर कराऊंगी, फिर मैकबेथ कवर कराऊंगी, इस तरह से सारी चीज़ें आपको सारी इंपॉर्टेंट लाइंस जो है वो मैं करा दूंगी। और चूँकि मैं पूरी इंपॉर्टेंट लाइंस एक साथ कवर करवा रही हूँ तो जो वीडियो है वो थोड़ा लंबा होगा, पूरा ज़रूर देखिएगा, एक ही जगह आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, इधर उधर भागने की आपको ज़रूरत नहीं है। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आपका टाइम है, आपके विचार हैं, आपकी सोच है, ठीक है। तो मैं दूसरा वीडियो बनाकर इसमें ऐड कर दूंगी, ठीक है। तो आपको वीडियो जो है वो एक साथ मिल जाएगा। तो चलिए मैं अभी फ़िलहाल इस वीडियो को बंद करती हूँ।
चलिए उसके आगे देखते हैं हम लोग जहाँ तक हम लोगों ने देखा था, ठीक है। पूरा ये जो वीडियो है वो पूरा आपको एक कलेक्टेड मिलेगा, यानी कि Hamlet की जितनी भी इम्पोर्टेंट कोटेशन है जो भी एग्ज़ाम में आती हैं वो सब कुछ आपको एक ही वीडियो में मिलने वाला है। तो ये देखिए हम जो देख रहे हैं ये एक्ट थ्री सीन वन की लाइन है, ठीक है। एक्ट थ्री एंड सीन वन की लाइन है, Hamlet ने इसको बोला है, ठीक। और जैसे कि मैंने आपको बार-बार बताया है कि ये एक्ट और सीन से क्वेश्चन आते नहीं हैं, लेकिन एक आध बार पूछे भी गए हैं, तो इसीलिए मैं आपको जो है एक्ट और सीन भी बता देती हूँ। तो चलिए इसको देखते हैं। To be or not to be, that is the question. Whether it's nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take the arms against a sea of troubles and by opposing and them. ठीक, यहाँ तक है एक कोटेशन। उसके बाद देखिए, वैसे तो मेनली जो है ये यही लाइन पूछ ली जाती है कि to be or not to be, that is the question, बस यही पूछ लेता है, ठीक है। तो अगर आप पूरा देख लोगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए, अदरवाइज सिर्फ आप इसी लाइन को देख लेना, मैं बता दे रही हूँ पूरा। आगे देखिए, to die, to sleep, to no more and by a sleep, to say we in the heartache and the thousand natural shocks that flesh is here to, this is consummation devoutly to be wished, to die, to sleep, to sleep perchance to dream, are there a rub for is that sleep of death, what dreams may come when we have shuffled off this moral coil, must give a pause, there's the request. ठीक, यहाँ तक देखते हैं। चलिए, to be or not to be, यानी कि, अ, यहाँ पर Hamlet कह रहा है कि दैट इज़ द क्वेश्चन, यानी मेरी, मेरी ये क्वेश्चन है, मेरी ये समस्या है। यहाँ क्वेश्चन का मतलब क्या है, प्रॉब्लम। तो यानी कि मेरा ये प्रॉब्लम है, मेरी ये समस्या है कि to be or not to be, यानी कि मैं आत्महत्या कर लूँ या फिर मैं आत्महत्या ना करूँ और इसी तरह ये जो पूरा जीवन है, दुखी जो जीवन है, इसको व्यतीत करता रहूँ, ठीक है। Nobler in the mind to suffer, यानी मैं क्या करूँ, मैं पूरे जीवन क्या करता रहूँ, सफ़र करता रहूँ। यहाँ पर वो जो है एक जिसे बोलता है, बोलते हैं कि दुविधा भरे, अ, मूड में है और वो डिसाइड नहीं कर पा रहे कि उनको आत्महत्या करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो वही वो कह रहे हैं, Hamlet कह रहा है कि मेरा ये क्वेश्चन है कि मैं आत्महत्या कर लूँ या फिर ये जो जीवन है मेरा दुखद, जो दु-, दुखी जीवन चल रहा है, इसको ही मैं जीता रहूँ। इसके आगे देखिए, आगे वो कह रहे हैं सबसे अच्छा तरीका कौन सा हो सकता है, क्या मैं समस्याओं के सामने आत्मसमर्पण कर दूं, सरेंडर कर दूं, ठीक है, The slings and arrows of outrageous fortune or to take arms a sea of trouble and by opposing in them. या तो मैं उन समस्याओं के सामने आत्मसमर्पण कर दूं या फिर मैं उनके साथ एक युद्धरत होकर एक अपनी समस्या का समाधान पाने के लिए प्रयत्न करूं। ठीक, समझ में आ गया यहाँ तक? यहाँ तक जो है वो यही कह रहे हैं कि मैं क्या करूँ, मैं मरूँ या ज़िंदा रहूँ, मेरे पास दो विकल्प हो सकते हैं कि एक तो मैं जो है ये जो जीवन चल रहा है, दुखी जीवन ये जो मेरा चल रहा है, इसी को व्यतीत करूं, और अच्छा रास्ता क्या होगा? क्या अच्छा रास्ता ये है कि मैं अपनी समस्याओं के सामने आत्मसमर्पण कर दूं, यानी कि आत्महत्या कर लूं, या फिर दूसरा रास्ता कि मैं अपने जो सी ऑफ ट्रबल्स हैं, यानी जो मेरी जिसे बोलते हैं समस्याओं का पहाड़ है, उनको मैं क्या करूं, अपोज करूं, यानी कि उनके सामने मैं प्रयत्न करूं समाधान ढूंढने का। आगे देखिए, टू डाई टू स्लीप, यहाँ से देखते हैं। ठीक, तो जो मृत्यु है, ठीक है, जो मृत्यु है वो केवल निद्रा की रानी हो सकती है। ठीक, क्योंकि जब आप जैसे जब किसी की मृत्यु होता मृत्यु होती है तो व्यक्ति क्या होता है, एक चिर निद्रा में, आदमी कहा नहीं जाता वो चिर निद्रा में चले गए, मतलब ये है कि उनकी परमानेंट डेथ हो गई, अब वो जगने वाले नहीं हैं। तो इसीलिए यहाँ पर कहा गया है to die to sleep no more, यानी जो नींद है, जो जो मृत्यु है वो क्या है, वो नींद की यानी निद्रा की रानी हो सकती है और इसका उद्देश्य अच्छा हो सकता है। लेकिन इस प्रकार की नींद से हम अपने समस्त जितनी भी शारीरिक मानसिक दुख, कठिनाइयाँ या फिर जीवन की समस्त समस्याओं का क्या कर सकते हैं, अंत कर सकते हैं। यानी कि अगर हमारी डेथ हो जाती है तो हमारे जीवन में क्या अच्छा चल रहा है, क्या बुरा चल रहा है, क्या कठिनाइयाँ हैं, हमको मतलब कि क्या कोई भी चीज़ चल रही हो हमारी लाइफ में, उन सारी चीज़ों से क्या होता है, हमको समाधान मिल जाता है, यानी उन सारी चीज़ों का क्या होता है, अंत हो जाता है। ठीक, आगे वो कहते हैं कि इससे उत्तम उपाय और कोई भी नहीं हो सकता। ठीक है, इससे उत्तम उपाय, इससे बेहतरीन उपाय कि व्यक्ति का जीवन ही खत्म हो जाए, व्यक्ति चिर निद्रा में चला जाए, इससे उत्तम उपाय और कोई नहीं हो सकता है। उसके बाद आ, लेकिन यदि मृत्यु की इस नींद में भी बुरे सपनों द्वारा विघ्न किया जाए तो ये बिल्कुल भी विभिन्न समस्या बन जाती है। ठीक, यानी कि मान लीजिए कि आप कोशिश कर रहे हैं, उसमें हैं, लेकिन उसके बाद भी डिस्टर्ब किया जा रहा है बुरे सपनों के द्वारा, बुरे सपने आ रहे हैं, तो उससे क्या होता है, विघ्न पड़ जाता है और ये बिल्कुल भी विभिन्न समस्या बन जाती है। फिर तो इसे इस प्रकार की नींद के बारे में इच्छा करने के पूर्व ही क्या करना चाहिए, रुक जाना चाहिए, यानी सोचना नहीं चाहिए कि मैं आत्महत्या कर लूँ। ठीक, यानी कि एक पॉज देना चाहिए, रुकना चाहिए कि इस तरह की नींद के लिए, ठीक है, एक पॉज देना चाहिए, मस्ट गिव अस पॉज, यानी मुझे उस तरह की नींद के लिए जो कि मुझे चिर निद्रा में ले जाएगी और वो मेरे सारे दुखों का अंत तो कर सकती है, लेकिन ये कोई एक उत्तम उपाय नहीं है, तो ये सोचकर मुझे क्या करना चाहिए, रुक जाना चाहिए। ठीक, ये तो मैंने आपको थोड़ा बैकग्राउंड के लिए बता दिया, लेकिन मेन आपकी जो इंपॉर्टेंट लाइन है वो यही है, ठीक। तो इसको आप आराम से ध्यान रखिएगा, वहीं से क्वेश्चन आता है। आगे देखिए, ये है आपका कोटेशन नंबर सेवनटीन, कौन सा है? सेवनटीन है, ठीक। सेवनटीन में देखिए ओफीलिया कहती है आई वॉज मोर डिसीव्ड। क्या कहती है? I was more deceived. अब जो अगली लाइन है वो है Hamlet की, get thee to a nursery. एक सेकेंड इसको छोटा करूं, इधर से कट रहा है, फिर बताती हूँ। हाँ अभी ठीक है। Get thee to a nursery, why wouldest thou be a breeder of sinner? I am myself indifferent, honest, but yet I could assume me of such things that it were better my mother had not borne me. I am very proud, revengeful, ambitious, with more offense at my back than I have thoughts to put them in imagination, to give them shape or time to act them in. What should such fellows as I do crawling between earth and heaven? We are arrant knaves all, believe none of us. Go thy ways to a nunnery, where's your father? अब ये जो लाइन है इसका मतलब देखते हैं कि क्या है। यहाँ पर Hamlet क्या कह रहा है। यहाँ पर Hamlet कह रहा है कि तुम्हारे लिए, क्योंकि ओफीलिया, आप देखिए ओफीलिया ऊपर कहती है कि मुझे और भी अधिक धोखा दिया गया, ठीक, वो उसको कहती है, तो रिप्लाई करता है कि तुम्हारे लिए यही अच्छा होगा कि तुम गिरजाघर चली जाओ। कहाँ चली जाओ? गिरजाघर चली जाओ। ननरी का मतलब क्या है? गिरजाघर। गो दाई टू अ ननरी, यानी कि तुम्हारे लिए बेटर यही होगा कि तुम कहाँ चली जाओ? गिरजाघर चली जाओ और आजीवन क्या करो? कुंवारी रहो, ठीक है, यानी कि इसे बोलते हैं शादी मत करो, या फिर तुम इस संसार में पापियों को जन्म दोगी। अगर तुम ऐसा करती हो, जिस शादी कर लेती हो या वो, तो क्या करोगी? तुम इस संसार में पापियों को जन्म दोगी। मैं कोई बहुत ईमानदार व्यक्ति नहीं हूँ, क्योंकि मैं उन बुराइयों का आदी हो चुका हूँ जिनके बारे में सोच कर ही यह कहा जा सकता है कि ऐसे पाप को करने से यही अच्छा होता कि उसने इस संसार में जन्म ही ना लिया होता, ठीक। Mother had not born me. अब देखिए वो यही कह रहा है उससे कि जब ओफीलिया ने कहा कि मुझे धोखा दिया गया है, तो Hamlet क्या रिप्लाई कर रहा है? Hamlet रिप्लाई कर रहा है कि मैं तो तुम्हें यही कहूँगा कि तुम कहाँ चली जाओ, गिरजाघर चली जाओ, वहाँ पर तुम शादी मत करो, कुंवारी ही रहो, क्योंकि अगर तुम शादी कर लेती हो, वो कहता है कि अगर तुम शादी कर लेती हो तो तुम क्या करोगी, तुम जिसे बोलते हैं कि पापियों को ही जन्म दोगी, क्योंकि मैं इतना बुरा हूँ और मेरी तुम्हारी जो संतान होगी वो क्या होगी, उसके अंदर भी यही गुण आएंगे, तो इसीलिए तुम क्या करोगे, तुम पापियों को ही जन्म दोगी, इसीलिए।
क्यों? क्योंकि मैं कोई बहुत ईमानदार व्यक्ति नहीं हूँ। देखिए I am myself indifferent honest, यानी कि मैं कोई अब बहुत ईमानदार व्यक्ति नहीं हूँ, मैं अब ऐसा हो चुका हूँ कि जिसके बारे में लोग सोचकर ये कहते हैं कि अच्छा तो यही होता कि ये ये इंसान संसार में जन्मा ही नहीं होता, ठीक है, मदर इसकी माँ ने इसको जन्म ही नहीं दिया होता, तो मैं उस तरीके का हो गया हूँ, इसलिए तुम जो है बेहतर है शादी करने की मुझसे और बच्चे पैदा करने से तो बेहतर है कि तुम गिरजाघर में जाकर आजीवन कैसी रहो, कुंवारी रहो, ठीक है। उसके बाद देखिए, I am very proud, revengeful, ambitious, with more offence at my back. यहाँ से देखते हैं, मैं जो है बहुत ज़्यादा घमंडी हूँ, बदला लेने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक हूँ और एम्बिशियस यानी कि मैं बहुत ज़्यादा क्या हूँ, महत्वाकांक्षी हूँ। मैं इनसे भी बुरे पापों के बारे में सोचता हूँ और उनको करना चाहता हूँ, ठीक है। यद्यपि अभी तक ये पाप मेरे अंदर अपनी जड़ें नहीं जमा पाए हैं, यानी कि वो जिन चीज़ों के बारे में सोच रहा है कि जिस तरह से उसके फादर ने बोला है कि तुम्हें बदला लेना है और तुमको मारना है, ठीक, तुमको मारना है आ, मतलब क्लॉडियस को अपने चाचा को, क्योंकि उसने मुझे जहर देकर मारा है, तो ये क्या करेगा, बदला लेने में इंसान एक दूसरे का मर्डर ही तो करता है, खून करता है, तो ये क्या हो जाएगा, पापी होगा। तो वही वो कह रहा है कि बेहतर होगा तुम मुझ जैसे पापी से शादी करने के तुम कुंवारी रहो, क्योंकि मेरे अंदर जो है मैं बहुत कैसा हो गया हूँ, घमंडी हो गया हूँ, मैं बदला लेने वाला हो गया हूँ, क्योंकि मुझे अपने पिता की जान का बदला लेना है और मैं महत्वाकांक्षी हो गया हूँ, इसलिए ये सारे जो जो बुराइयाँ हैं वो मेरे अंदर भर गई हैं और हालांकि वो सारी चीज़ें अभी जड़ें नहीं जमा पाई हैं, यानी उतनी मजबूती से अभी मेरे हृदय पर हावी नहीं हुई हैं और इस समय मैं उनके बारे में नहीं सोच रहा हूँ। इस संसार में मुझ जैसे प्राणियों के जीवित रहने से क्या फ़ायदा है, क्या लाभ है कि मैं जीवित रहूँ, क्योंकि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इस समय सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में, रिवेंज के बारे में ही सोच रहा हूँ, ठीक। हम सब पक्के कैसे हैं, जिसे बोलते हैं कि एक तरह से कह लीजिए कि ख़राब हैं या बदमाश आप कह सकते हैं, हम में से किसी पर भी विश्वास नहीं किया जा सकता। बिलीव नन ऑफ अस, यानी कि हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो विश्वास पात्र है, जिसके ऊपर विश्वास किया जा सके। Go thy ways to a nunnery, यानी तुम कहाँ चली जाओ, तुमको मैं फिर से कह रहा हूँ कि तुम गिरजाघर चली जाओ। वेयर इज़ योर फादर, तुम्हारे पिताजी कहाँ हैं, ठीक। तो समझ में आ गया यहाँ पर Hamlet क्या रिप्लाई कर रहा है ओफीलिया से। वो यही कह रहा है कि तुम भैया मुझसे शादी मत करो क्योंकि मैं बदला लेने वाला हो गया हूँ, मैं एम्बिशियस हो गया हूँ और मेरे अंदर ये सारी भावनाएं जो हैं वो आ गई हैं। हालांकि वो इतनी जड़ें उनकी अभी मजबूत नहीं है, लेकिन फिर भी तुम मुझसे शादी करके क्या करोगे, बेहतर है कि तुम गिरजाघर चली जाओ और बिना शादी किए हुए रहो। तो आगे बढ़ते हैं। ये जो है आपका, ये भी एक्ट थ्री सीन वन से लिया गया स्टेटमेंट है Hamlet का। आगे देखिए, ये देखिए, ये जो है ये भी एक्ट थ्री सीन वन का ही है। इम्पॉर्टेंट लाइन नंबर की अगर हम बात करें तो ये है एटीन और इसमें कहा गया है oh what a noble mind is here overthrown. ठीक, क्या कहा गया है? What a noble mind is here overthrown, यानी कि कितनी, ओह कितनी नोबल माइंड, यानी कितनी महान आत्मा जो है ओवरथ्रोन, यानी कि क्या हो गई है, टूट गई है। क्यों? क्योंकि आप देखिए कि Hamlet जो है वो कितना अच्छा था और किस तरह से उसको प्यार करता था, किस तरह से अभी आपने आगे भी देखा कि वो उससे कहता था कि तुम एक बार तारों के ज्वलनशीलता पर शंका कर सकती हो, तुम सन के मूवमेंट पर शंका कर सकती हो, तुम सच पे, लेकिन तुम मेरे प्यार पे शंका मत करना कि मैं तुम्हें प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा तुम्हें ही प्यार करता हूँ। पहले तो वो ये कहा कर सकता था, कहा करता था। अब वो क्या कह रहा है? अब वो कह रहा है कि तुम गिरजाघर चली जाओ, शादी ही मत करो, मुझ जैसे शादी करके तुम पापियों को ही जन्म दोगी, इसलिए तुम मुझसे शादी मत करो क्योंकि मैं बदला लेने वाला हो गया हूँ। तो बेचारी ओफीलिया क्या है, ओफीलिया क्या सोच रही है? ओफीलिया यही कह रही है कि oh what a noble mind is here overthrown, यानी कि कितनी महान आत्मा जो है वो टूट गई है, क्योंकि वो तभी तो जो है वो इस तरीके से बोल रहा है, उसका मानसिक जो संतुलन है वो बिगड़ गया है। तो क्लियर है आपका, ये एक्ट थ्री सीन वन की लाइन है, ओफीलिया ने कहा है Hamlet के बारे में। आगे देखिए, ओ हार्ट, यहाँ से देखेंगे हम, O heart lose thy nature, let not ever the soul of Nero enter. बाहर मौसम जो है वो बारिश वाला हो रखा है ना, हवा काफ़ी तेज़ चल रही है, तो हो सकता है थोड़ा बहुत आप लोगों को जो है वो वॉइस जो है वो आ रही हो, तो मैनेज करिएगा, क्योंकि काफ़ी तेज़ हवा चल रही है, तो बगल में जो है वो पेड़ वगैरह हैं तो आवाज़ आ रही है, तो थोड़ा बहुत देखिएगा। वैसे मैंने कोशिश की है कि आए ना, सारी चीज़ें लॉक करके रखी है। खैर चलिए इसको देख लेते हैं आगे क्या है। O heart lose not thy mind, uh, thy nature, let not ever the soul of Nero enter this firm bosom. Let me be cruel, not unnatural. I will speak daggers to her, but use none. My tongue and soul in this be hypocritics, how in my words soever she be slant, to give them shield never my soul conceit. ठीक, अब यहाँ से देखना है कि यहाँ पर देखिए किसकी बात हो रही है। यहाँ पर जो Hamlet है वो क्या कर रहा है, वो अपनी मदर की तरफ बढ़ रहा है, ठीक, उधर जा रहा है। तो उधर जाते हुए ही वो क्या आ, क्या चीज़ें कह रहा है, क्या चीज़ें सोच रहा है, उसके बारे में ही हम बात करने वाले हैं। तो अब देखिए वो यही कह रहा है कि आ, मतलब मुझे जो है बहुत ही ज़्यादा से बोलते हैं कि आ, ओ हर्ट, ओ हृदय जिसे बोलते हैं आ, कि तुम जो है मतलब उसी नेचर में रहो। क्यों? क्योंकि जिसे कहते हैं कि एक तरह से वो ये कह रहा है कि मैं इतना निर्दयतापूर्व नहीं होना चाहता हूँ। यहाँ पर वो कह रहा है कि I will speak dagger to her. यहाँ से देखिए, ये यहाँ से लाइन आपकी आती है, ठीक, कि I will speak dagger to her, यानी मैं उससे बहुत ही निर्दयतापूर्वक शब्दों से बात करूँगा, यानी मैं उसको बहुत ही बुला भला करूँगा, बट यूज़ नन, लेकिन मैं जो है वो अधिक निर्दयता वाले कार्य नहीं करूँगा, यानी मैं उससे बुरी बातें तो कर सकता हूँ, मैं उसको बुरी बातें बोलूँगा, लेकिन मैं उससे जो है बुरी, जिसे बोलते हैं आ, बुरा उसके साथ कुछ करूँगा नहीं, ठीक है। आगे देखते हैं, my tongue and soul in this hypocritic, मेरी जीभ जो है, मेरी जीभ जो कुछ भी कहे, मेरी क्रियाएं क्या होंगी उनसे बिल्कुल अलग होंगी। यानी कि मैं बोलने के लिए तो ज़बान से कड़वा रहूँगा, मैं ज़्यादा जिसे बोलते हैं कड़वा बोलूँगा, लेकिन जो जिसे बोलते हैं कि क्या कहते हैं, मेरा काम जो है वो इतना कड़वा नहीं होगा, ठीक। आगे देखिए, how is my word so, इसके बाद है कि ताकि मैं अपनी इच्छा के अनुसार अपनी माता के विरुद्ध हिंसक कार्य ना कर सकूँ। समझ में आया? क्योंकि अपनी इच्छा के विरुद्ध, यानी उसकी जो इच्छा है वो तो नहीं चाहता कि करे, लेकिन वो यही कह रहा है कि मैं मैं अपनी इच्छा के विरुद्ध कोई कार्य ना कर सकूँ, इसीलिए मैं ज़बान से ज़्यादा बोलूँगा, मैं ज़बान से उनको बहुत कड़वे शब्द बोलूँगा, लेकिन मैं उनके लिए कुछ भी बुरा नहीं करूँगा, मैं कुछ बुरा बुरे कर्तव्य नहीं करूँगा, बुरे कार्य नहीं करूँगा, सिर्फ बुरी चीज़ें बोलूँगा, मेरी ज़बान से सिर्फ कर कड़वे वर्ड्स लिखेंगे निकलेंगे। तो इसीलिए वो बोलता है कि मैं अपने हृदय से को जिसे बोलते हैं अधिक को अत्यधिक कड़ा नहीं होने देना चाहता हूँ। यानी मैं अपनी माँ के पास जा रहा हूँ तो मैं अपने हृदय को अत्यधिक कड़ा नहीं होने देना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा जो हर्ट है वो जिसे बोलते हैं क्रूअल बने, कड़ा बने, उसको मैं चाहता हूँ कि वो नेचुरल ही रहे, क्योंकि मैं चाह मैं चाहता हूँ कि मैं ज़बान से भले ही माँ को उल्टा सीधा बोल दूँ या बुरी बातें सुना दूँ, लेकिन मैं उसके प्रति कोई गलत काम, कोई बुरी बुरा काम ना करूँ, ठीक। ये जो आपका है ये एक्ट थ्री सीन थ्री की लाइन है, ठीक है, एक्ट थ्री सीन थ्री की लाइन है। Hamlet की आ, बात है। Hamlet जो है अपनी माता के बारे में बोल रहा है, क्योंकि वो रात में जो है वो कहाँ जा रहा है, वो जा रहा है अपनी माँ के पास, ठीक है। तो वही वो कह रहा है कि मुझे अपनी मदर के पास जाना चाहिए और मेरा हृदय जो है वो बहुत ज़्यादा कड़ा ना हो जाए, बहुत ज़्यादा निर्दयी ना हो जाए, इसलिए मैं निर्दयतापूर्वक शब्दों का तो प्रयोग कर लूँगा, लेकिन मैं ऐसा काम नहीं करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरी जीभ जो भी बोले उसके जस्ट अपोजिट मेरा काम हो, क्योंकि मेरी जीभ कड़ा कड़ा बोलेगी तो मेरा काम जो है वो बहुत मुलायम हो, यानी कि मैं उनके साथ कुछ क्रूअल चीज़ें ना करूँ। आगे देखिए, ये आई थिंक एटीन्थ नंबर था ना, एटीन्थ नंबर इंपॉर्टेंट लाइन थी। आगे देखते हैं, King, follow her close, give her good watch, I pray you. Oh this is a poison to deep grief, it springs all it it springs all from her father's death, and now behold, O Gertrude, O Gertrude. ठीक, उसके बाद है when sorrow come they come not single spice but in battalion. ये वाली जो लाइन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाली। ठीक, किंग जो है वो ये बात कहता है कि जब भी जो सौरो है, जो दुख है, वो अकेला नहीं आता है। तो आगे देखिए, पूरा पढ़ लेते हैं फिर इसके बारे में समझते हैं। First her father slain, next your son gone, and he most violent author. यहाँ तक देखते हैं इसका meaning. Follow her close, give her good watch, I pray you. तो वो क्या कहता है, वो कहता है कि तुम जो है वो क्या करो, उसकी देखभाल करो, ठीक, कृपया उस पे जो है वो नज़र बनाए रखो, ठीक है। Oh this is the poison of grief, deep grief, यानी कि ये अत्यधिक दुख का क्या है, परिणाम है। ठीक, क्या है कि ये अत्यधिक दुख का परिणाम है कि उसके आ, पिता की मृत्यु का परिणाम है। किसके पिता का, जो उसके उसका फादर मर गया है ओफेलिया का, तो वही वो कह रहे हैं कि उसके पिता की जो मृत्यु हो गई है उसी का ये कैसा है, ग्रीफ, बहुत ही बुरा परिणाम है। ओ जर्ट्रूड, जब कष्ट आते हैं तो एक साथ आते हैं, ठीक। O Gertrude, O Gertrude, O Gertrude, when sorrow comes they comes not single species, यानी कि जब भी दुख आते हैं तो वो कैसे आते हैं, वो बिल्कुल ही अकेले नहीं आते, वो ग्रुप में आते हैं। यानी कि जब एक दुख पड़ता है तो बहुत सारे जीवन में दुख एक साथ ही आ जाते हैं। पहले ओफीलिया के पिता की हत्या कर, कर दी गई, ठीक है, फर्स्ट हर फादर स्लेन, यानी पहले ओफीलिया के पिता की हत्या कर दी गई। फिर डेनमार्क से बाहर जाने के लिए वो स्वयं उत्तरदायी है, क्योंकि ये यह अत्यधिक हिंसक कार्य उसी ने किया है। किसने किया है, Hamlet ने किया है। Hamlet के हाथों ही उसके फादर की जो है वो डेथ हो जाती है ना, जब वो पर्दे के पीछे छुपा हुआ होता है तो वो उसको जो है आ, तो यहाँ पर वो वही कह रहा है, ठीक।
समझ में आ गया है? समझ में आया कि महाराज क्या कह रहे हैं? यहाँ पर महाराज का स्टेटमेंट है। महाराज कह रहे हैं कि जब जो ये सारी चीज़ें, जो दुख है, ये क्या है, ये उसके ऊपर बहुत ज़्यादा दुख पड़ा है, इसी का परिणाम है उसकी मृत्यु, जो उसके पिता की डेथ हो गई है ना, उसके पिता की जो मृत्यु हो गई है, ये इसी का परिणाम है। ओ गर्ट्रूड, जब भी दुख आते हैं ज़िंदगी में तो वो अकेले नहीं आते, अपने साथ और ढेर सारी मुसीबत साथ में लेकर आते हैं। पहले तो उसका पिता मर गया और बाद में क्या हुआ कि तुम्हारा जो बेटा है वो भी यहाँ से चला गया, क्योंकि तुम्हारे बेटे के ऊपर जिसे बोलते हैं हिंसक कार्य उसी ने किया है, इसलिए उसको वहाँ से जाना पड़ा। ठीक, तो ओफीलिया के ऊपर जो कष्ट पड़े हैं उन्हीं के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। आगे देखिए ट्वेंटी नंबर है, Hamlet क्या कह रहा है? Hamlet का स्टेटमेंट है, I loved Ophelia, forty thousand brothers could not with all their quantity of love make up my sum, what wilt thou do for her. ठीक, अब यहाँ पर वो यही कहेगा कि वो कितना ज़्यादा प्यार करता है, उसी के बारे में बताएगा। आ, किससे? ओफीलिया से ही। वो यही कह रहा है कि I loved Ophelia, मैं ओफीलिया से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, और कितना प्यार करता हूँ, जितना उसके चालीस हज़ार भाई भी मिलकर मेरे प्यार की बराबरी नहीं कर सकते हैं। इसीलिए मैं, वो ये बात कह रहा है कि मैं ओफीलिया से जो प्यार करता हूँ, मेरा प्यार इतना ज़्यादा है कि अगर उसके चालीस हज़ार भाई भी मिल जाएं, उनका प्यार एक तरफ और मेरा प्यार एक तरफ, तो मेरा प्यार ही भार, भारी पड़ेगा। यानी कि मैं उन चालीस हज़ार भाइयों से भी ज़्यादा प्यार किससे करता हूँ, ओफीलिया से करता हूँ। और मेरे प्रेम की क्या है, कोई बराबरी नहीं की जा सकती, यानी मेरे प्यार को क्या है, काउंट नहीं किया जा सकता। तुम उसके लिए क्या करोगे, what wilt thou do you do for her, तुम उसके लिए क्या करोगे। तो समझ में आ गया। मेन ये जो लाइन है आपकी, मैं बता दूं, ये यहाँ से यहाँ तक पूछी जाती है, ठीक, यहाँ तक, यहाँ तक कि I loved Ophelia, ठीक, मैं ओफीलिया से प्यार करता हूँ और उसके चालीस हज़ार भाई मिलकर भी मेरे जितने प्यार, मेरे प्यार की तुलना नहीं कर सकते, मेरा प्यार उन लोगों के प्यार से ज़्यादा है, यानी हावी, भारी है। अब बात करें एक्ट और सीन की, तो ये एक्ट फाइव और scene one, act five and scene one की लाइन है, ठीक। Hamlet महा महोदय बोल रहे हैं किसके बारे में, अपनी बिलव्ड के बारे में। ये ट्वेंटी था I think. उसके बाद देखिए ये वाली लाइन जो है, अगली लाइन देखते हैं, not a whit we defend augury there is a special providence There is a special providence is the fall of sparrow. If it be now, it is not to come. If it be, uh, be not to come, it will be now. If it be not now, yet it will come. The radiance is all, since no more has aught of what he leaves. What is it to leave bad time? Let be. ये आपका अगर बात करें तो एक्ट फाइव सीन टू की लाइन है। किसकी है? एक्ट फाइव और सीन टू की लाइन है, Hamlet के द्वारा कही गई है। Hamlet कह रहा है नॉट अ वीट, यानी कि नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं जो है there is a special providence in the fall of sparrow, यानी मैं क्या है, मैं प्रत्येक जिसके, जिसको बोलते हैं कि आ, मतलब एक तरह से आप ये कह लीजिए कि जितने भी शगुन हैं उनको वो क्या कर रहा है, चुनौती दे रहा है। वो कह रहा है कि मैं प्रत्येक शगुन को चुनौती देता हूँ, बिना ईश्वर की इच्छा के छोटे से छोटा पक्षी जो अबाबील होता है, ठीक, अबाबील भी का भी पतन यानी उसकी भी मृत्यु नहीं हो सकती। यहाँ पर ये यही कह रहा है Hamlet कि जो ईश्वर के द्वारा निर्धारित होता है, जो ईश्वर करना चाहता है वही होता है। छोटे से छोटी चीज़, जैसे हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं ईश्वर की मर्जी के सिवाय एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, तो वही वो भी यही कह रहा है कि अगर ईश्वर की मर्जी ना हो तो छोटे से छोटा जो पक्षी होता है, अबाबील होता है, यानी कि यहाँ पर देखिए स्पैरो जो होता है उसका भी पतन नहीं हो सकता, उसकी भी मृत्यु नहीं हो सकती। तैयारी अधिक महत्वपूर्ण वस्तु है, ठीक है। जस्ट एक सेकेंड, लगता है मुझे मेरा हाथ लग गया था तो इसलिए बंद हो गया था शायद। चलिए कोई नहीं, ये तो ऐड हो जाएगा तो सही हो जाएगा, लेकिन इसको मैं फिर से बता देती हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे लगता है उसमें पता नहीं कहाँ से कट गया, मेरा हाँ, मेरी फिंगर टच हो गई थी। तो ये वाला फिर से देख लीजिए। Hamlet क्या कह रहा है, Hamlet कह रहा है नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं जितने भी शगुन हैं सबको क्या करता हूँ, चुनौती देता हूँ, क्योंकि ईश्वर की मर्जी के बिना तो छोटे से छोटा जो पक्षी जो स्पैरो है उसका भी पतन नहीं हो सकता, ठीक है। जो प्रिपरेशन होती है, जो तैयारी होती है, हालांकि वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, लेकिन जो कुछ इस समय होने वाला है वो भविष्य के लिए नहीं टाला जा सकता। यानी जो चीज़ ईश्वर के अनुसार अभी घटित होने वाली है वो अभी ही घटित होगी, उसको टाला नहीं जा सकता। कब के लिए? फ्यूचर के लिए। और जो भविष्य में होने वाला है उसको इस समय नहीं किया जा सकता। यानी ईश्वर ने जिन चीज़ों को के लिए जो समय निर्धारित किया है वो चीज़ें उसी समय पर घटित होंगी। छोटा सा छोटा पक्षी भी जो है वो अपने समय से पूर्व नहीं मर सकता है और ना ही अपने समय से ज़्यादा वो जिंदा रह सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि जिस चीज़ के लिए जो समय ईश्वर के द्वारा निर्धारित किया गया है उसी समय पर वो चीज़ें जो हैं वो घटित होंगी, यानी कि भविष्य के लिए जो चीज़ें हैं वो अभी नहीं हो सकती और जो चीज़ अभी घटित होने वाली है वो भविष्य के लिए टाली नहीं जा सकती। जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो वह अपने साथ कुछ भी नहीं ले जा सकता, अतः अच्छा यही होगा कि प्रत्येक व्यक्ति को इस संसार से जल्दी से जल्दी चले जाना चाहिए। लेट बी, यानी कि ईश्वर ऐसा ही करे। समझ में आया? यहाँ देखिए लिखा है ना, since no man has aught of what he leaves, यानी कि what it is to the leaves bed time, bed be time, यानी कि बी टाइम मतलब जब वो मर जाता है, अपने लास्ट समय में होता है, मर जाता है, तो क्या कोई भी व्यक्ति चाहे वो बहुत धनवान हो चाहे बहुत गरीब हो, वो क्या करता है, संसार से कुछ भी नहीं लेकर जाता है। इसलिए अच्छा यही होगा कि हम सब जल्दी से जल्दी क्या हो जाएँ, यहाँ से इस संसार से चले जाएँ और ईश्वर ऐसा ही करे। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर देती हूँ, नहीं पता चला फिर से टच हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। आगे देखिए Hamlet का है, आई डाई होरेशियो, ये लास्ट जिसे बोलते हैं लाइन है। इसके पहले जो मैंने अभी आपको बताया वो मैंने बता ही दिया है, एक्ट फाइव सीन टू की लाइन थी। कब कौन सी थी? एक्ट फाइव और सीन टू की लाइन थी। अब इसमें देखते हैं हम, इसमें क्या है, इसमें आपको पूरा नहीं देखना है। Hamlet जो है वो कहता है, किससे कहता है, होरेशियो से कहता है कि ओ आई डाई होरेशियो, यहाँ से देखना है। लेकिन इसमें जो लाइन आती है जो पूछी जाती है वो यही पूछी जाती है, द रेस्ट इज साइलेंस. ये लास्ट लाइन है जो कि उसने बोली थी। उसके बाद क्या होता है, Hamlet की जो है वो डेथ हो जाती है। तो ये लास्ट लाइन जो है वही पूछी जाती है कि आ, पूरा ही मैं आपको बता देती हूँ, पूरा एक बार पढ़ देती हूँ और इसका मीनिंग भी बता देती हूँ, लेकिन लास्ट वाले को आप अच्छे से समझिएगा, अच्छे से ध्यान में रखिएगा। लास्ट कोटेशन है ये, O I die Horatio, the potent poison quite o'ercrows my spirit. I cannot live to hear the news from England, but I do prophesy the election lights on Fortinbras. He has my dying voice, so tell him with the occurrence more and less which have solicited. The rest is silence. अब आगे देखिए, आगे वो यही कह रहा है कि कह रहा है ओ होरेशियो, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं मर रहा हूँ। शक्तिशाली विष, ये जो पॉइजन था, द पोटेंट पॉइजन, मतलब जो शक्तिशाली विष है, जो शक्तिशाली पॉइजन है, उसने मेरी स्पिरिट पे, मेरी आत्मा पर क्या कर लिया है, विजय प्राप्त कर लिया है, यानी वो जीत गई है। मैं उस समय तक जीवित नहीं रह सकता जब तक कि इंग्लैंड से कोई समाचार आए। आई कैन नॉट लीव, यानी मैं तब तक के लिए ज़िंदा नहीं रह सकता, टू हियर द न्यूज़, उस न्यूज़ को सुनने के लिए जब वो इंग्लैंड से आए, यानी मैं तब तक क्या करता हूँ, तब तक ज़िंदा नहीं रह सकता हूँ, क्योंकि ये जो विष का प्रभाव है वो मेरे शरीर पे तेज़ी से बढ़ता ही जा रहा है।
बट आई do prophecy, यानी कि परंतु मुझे ये घोषणा पहले ही कर देनी चाहिए चाहिए कि डेनमार्क के राजा के रूप में फोर्टिनब्रास का चयन करना चाहिए। यानी अब डेनमार्क का राजा कौन बनेगा, वो यही कह रहा है कि मुझे पहले ही ये बता देना चाहिए कि डेनमार्क का जो राजा है वो कौन बनेगा, वो बनेगा फोर्टिनब्रास बनेगा। उसके बाद देखिए, he has my he has my dying voice, यानी अपने अंतिम क्षणों में अपना मत पत्र उसी के पक्ष में मैं देता हूँ। यानी मैं यही चाहता हूँ कि डेनमार्क का राजा कौन बने, फोर्टिनब्रास बने, और मैं उसी के पक्ष में अपना मत देता हूँ। उसे ये बातें विस्तार पूर्वक तुम बता देना कि सब घटनाएँ किस तरह से घटी, ये सारी परिस्थितियाँ किस तरीके से उत्पन्न हुई, ठीक है। सो टेल हिम, यानी उसको तुम सब कुछ बता देना, मोर और लेस, यानी छोटी से छोटी बात और बड़ी से बड़ी बात, यानी हर एक चीज़ तुम बता देना कि चीज़ें यहाँ पर किस तरीके से घटित हुई। आगे है आ, सभी वस्तुओं पर मृत्यु क्या करती है, विजय प्राप्त कर लेती है। द रेस्ट इज़ साइलेंस, यानी सब कुछ जो है वो ख़त्म हो गया और अब क्या हो गया, हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा रह गया। यानी सभी के ऊपर क्या होता है, मृत्यु हावी हो जाती है, मृत्यु विजय प्राप्त कर लेती है और यहाँ पर क्या होता है, उसकी डेथ हो जाती है। तो क्लियर हुआ, ये लास्ट इंपॉर्टेंट लाइन थी इस पूरे प्ले की। एक्ट फाइव सीन टू की लाइन है, Hamlet के द्वारा बोली गई है होरेशियो से, क्योंकि होरेशियो जो है वो भी यही बोलता है कि मैं भी जो है वो आ, मर जाऊंगी, मैं मर जाऊंगा, मैं भी ज़िंदा नहीं रहना चाहता हूँ। तो उसको मना करता है Hamlet. Hamlet कहता है नहीं होरेशियो, तुमको ज़िंदा रहना पड़ेगा, मैं मर रहा हूँ चूँकि ये जो मेरी बॉडी में पॉइजन है वो अपना असर दिखा रहा है और मेरे ऊपर अब विजय प्राप्त करता जा रहा है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकता कि इंग्लैंड से आने वाली न्यूज़ को मैं सुन सकूँ, इसलिए मैं पहले ही ऐसी प्रोफेसी कर देता हूँ, ऐसा घोषणा कर देता हूँ कि अब कौन राजा बने, फोर्टिनब्रास जो है वो राजा के रूप में चयनित हो और मैं अपना मत उसी के पक्ष में दे रहा हूँ। इसलिए जब वो आए तो तुम उसको सारी चीज़ें विस्तार से, मतलब छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी बात, सारी बातें बता देना कि किस तरह से घटी, इनके पीछे क्या परिस्थितियाँ थी, सब कुछ जो है तुम उसको बता देना। और लास्ट में वो ये कहता है कि द रेस्ट इज़ साइलेंस, यानी जो सभी वस्तुएं हैं उन पर मृत्यु क्या करती है, विजय प्राप्त कर लेती है। आई होप आप सभी लोगों को जो है वो क्लियर होंगी ये कोटेशंस। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि कुछ छूट गया या कोई और लाइन है जिसका आप मीनिंग अर्थ समझना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी अपना थोड़ा सा जिसे बोलते हैं रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिएगा कि कैसा लगा आप लोगों को, मेरा समझाने का तरीका आपको समझ में आया या नहीं, अच्छा लगा या नहीं, उसको ज़रूर बताइएगा। अगर कहीं कोई सुधार की संभावना है तो उसके बारे में भी कमेंट कीजिएगा, तो मैं उस पर ज़रूर गौर करने की कोशिश करूँगी। और अगला जो आपका प्ले होगा, यानी अगला जो हम बात करेंगे ट्रेजेडी की, कि अगली कौन सी ट्रेजेडी की इंपॉर्टेंट लाइन देखेंगे, तो वो होगी आपकी मैकबेथ। हमने Hamlet को पूरा कवर कर लिया है, कम से कम मुझे लगता है आ, ये जो है देखिए ये सात मिनट का वीडियो है, इसके पहले जो बना है एक घंटे, मुझे लगता है डेढ़ घंटे से ज़्यादा का ही वीडियो होगा ये। डेढ़ घंटे जो आपको मिलने वाला है ये डेढ़ घंटे से ज़्यादा का वीडियो होगा और इसमें जितनी भी इम्पॉर्टेंट लाइन थी जो अभी तक पूछी गई हैं या पूछी जा सकती हैं, सब कुछ मैंने आप लोगों को कवर करा दिया है। इसके अलावा कोई क्वेश्चन हो तो बेझिझक आप पूछ सकते हैं। अगले वीडियो में मिलेंगे। अपने वैल्यूएबल रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पे अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा ज़रूर बनिएगा। Bye bye everyone, bye and take care.